हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं बताने वाला हूं आप लोगों को दो चीजें जो आप लोग के CUET 2022 के लिए जो आपका एग्रीकल्चर का syllabus है उसमें अगर आप यूनिट 1 देखेंगे बच्चों तो यूनिट 1 को जो है हम लोग जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग वाले पोर्शन हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। अब आज के लेक्चर में जो हम लोग तीन अलग अलग सब यूनिट को एक साथ वन शॉट में जो है डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बातें करेंगे बच्चों microbiology के बारे में, ठीक है, microbiology, ठीक, उसके बाद Biochemistry के बारे में, फिर microbiology और बायोटेक्नोलॉजी, इस तरह से ये तीन एस्पेक्ट के बारे में हम लोगों को डिस्कस करना है। क्या क्या डिस्कस करना है बच्चों? सबसे पहले तो हम लोगों को देखना है microbiology के बारे में, ठीक है, सबसे पहले बायोटेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे, microbiology और Biochemistry, ठीक। अब इन तीनों की अगर हम बात किया जाए तो तीन अलग अलग इंपॉर्टेंट सेक्शन है और आपकी जो NTA based exams होती है उन सब के लिए ये काफी जरूरी भी है बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग देखते हुए आगे बढ़ते हैं। फिर सबसे पहले देखते हैं बच्चों प्लांट बायोटेक्नोलॉजी होता क्या है। तो प्लांट बायोटेक्नोलॉजी की अगर बात करोगे बच्चों तो प्लांट बायोटेक्नोलॉजी में सबसे पहले जो बेसिक चीजें आप लोगों को समझना है कि प्लांट बायोटेक्नोलॉजी है क्या। It involves breeding technique को इन्वॉल्व करता है, जिसके कारण से क्या होगा प्लांट्स में जो है बहुत सारे वेरियस रीजन के लिए, जैसे मान लीजिए अगर आपको किसी पौधे में अगर रोग प्रतिरोधी रोधात्मक क्षमता बढ़ाना है, या फिर किसी पौधे में कीट प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाना है, या किसी पौधे में जो है आपको जिंक की मात्रा बढ़ानी है, या इस तरह से जेनेटिक लेवल पे कुछ मॉडिफिकेशंस करना है, तो ये सारा चीज जो है बच्चों बायोटेक्नोलॉजी में आता है, जिसके कारण से क्या होगा इसकी क्वालिटी इंप्रूव होती है। Yield, heat and drought resistance, जैसे सूखा प्रतिरोधी, जैसे बहुत ज्यादा टेम्परेचर राइज होगा तो उसको रेसिस्ट करने की कैपेसिटी, ये सारी चीजें। न्यूट्रिशनल क्वालिटी जो आपको बताया ना कि जैसे अभी क्या आप देखते हो कि जिंक का बायोफोर्टिफाइड जिंक, ठीक है, बायोफोर्टिफाइड राइस की वेराइटी आ रही है जिसमें एक्स्ट्रा जिंक रह रहा है, एक्स्ट्रा आयरन रह रहा है, तो इस तरह की जो वेराइटीज का डेवलपमेंट होता है, इस तरह की सारी चीजों में जो है बच्चों आप लोग क्या यूज करते हो, प्लांट बायोटेक्नोलॉजी यूज होती है बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली जो सबसे पहले ये समझना होगा। अगला हम लोग बात करेंगे the term biotechnology जो देने वाले व्यक्ति थे बच्चों, उन्होंने 1917 में देने वाले व्यक्ति जो थे वो हंगेरियन इंजीनियर थे जिनका नाम है कार्ल इरेकी, ठीक है। तो इनका नाम भी आप लोगों को ध्यान देना होगा कि term biotechnology was given by Karl Ereky, ठीक है। कार्ल इरेकी जो थे हमारे हंगेरियन इंजीनियर थे, तो इन्होंने ही शब्द दिया था बायोटेक्नोलॉजी। और बायोटेक्नोलॉजी दो शब्द से मिलकर बना है, बायो और टेक। तो बायोटेक्नोलॉजी में जो है आप लोगों को टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए जेनेटिक लेवल पे मॉडिफिकेशन करके किसी ऑर्गेनिज्म में अनेक एडवांटेजेस हो सकते हैं, इसके एडवांटेज जो है अलग अलग हो सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो इन सब चीजों का आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। अब हम लोग जो है बायोटेक्नोलॉजी में क्या क्या चीजों के बारे में हम लोगों को देखना है उसके बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले जो है बच्चों हम लोग को देखना है रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, यानी कि रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है। तो जैसे आप एक जीन लिए, दूसरा जीन लिए, उन दोनों जीन को जोड़ के अगर जेनेटिक लेवल पे चेंजेस कर रहे हो तो उसी को रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं। ये सब बेसिकली जो है आपका कोर बायोलॉजी के टॉपिक्स है, ठीक है, जिससे एग्रीकल्चर में बहुत बेसिक बेसिक सवाल पूछ देते हैं, लेकिन जब अगर बच्चा नहीं पढ़ा रहेगा तो उसको आइडिया नहीं रहेगा तो दिक्कत होगी, इसलिए आप लोगों को वन शॉट वीडियो में जो है ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है।
अगला हम लोग बात करेंगे प्लांट सेल कल्चर या फिर एनिमल सेल कल्चर, ठीक है। सेल कल्चर मतलब क्या होता है? कल्चर मतलब होता है बच्चों, अगर किसी एक चीज को अगर आप ग्रो करा रहे हो, किसी एक चीज को मल्टीप्लिकेट करा रहे हो, तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, कल्चर। जैसे टिश्यू कल्चर होता है, टिश्यू में क्या होता है, एक टिश्यू लेते हैं, उस कैलस को लेकर हम लोग पूरी इंडिपेंडेंट एक प्लांट डेवलप करते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं टिश्यू कल्चर। इस तरह से सेल को लेकर अगर कोई एक नया इंडिविजुअल में डेवलप कर रहे हो या कुछ एडवांसमेंट कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, सेल कल्चर कहा जाएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं प्रोसेस इंजीनियरिंग। प्रोसेस इंजीनियरिंग मतलब जैसे हार्वेस्टिंग हो गया, कटाई हो गया, ठीक है, फिल्ट्रेशन हो गया, जैसे सीवेज ट्रीटमेंट हो गया, तो जहां पर टेक्नोलॉजी की यूज होगी, इंजीनियरिंग की यूज होगी, तो वहां पर हम लोग जो है प्रोसेस इंजीनियरिंग, जैसे आप लोग जैसे जब BSc के बाद बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग का अलग से कोर्सेस भी आते हैं, ठीक है। इस तरीके से वेस्ट प्रोडक्ट ट्रीटमेंट, जैसे सीवेज ट्रीटमेंट होता है, नाली वगैरह में जैसे देखते हो तो वाटर वगैरह को कैसे ट्रीट किया जाता है, तो ये सारी चीजें जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। इस चीज को भी आपको जो है बेसिकली ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट जो है ट्रेडिशनल फर्मेंटेशन, यानी कि किण्वन प्रक्रिया द्वारा। अब किण्वन प्रक्रिया क्या समझते हो, जिसमें एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, ऑक्सीजन के एब्सेंस में जो रेस्पिरेशन होता है उसको हम लोग किण्वन प्रक्रिया कहते हैं, जिसके कारण से बहुत सारे जो बीवरेज, पेय पदार्थ वगैरह निर्माण का कार्य जो है, ये भी हमारा क्या है, एक तरह का बायोटेक्नोलॉजी का ही ब्रांच है बच्चों, ठीक। नेक्स्ट हम लोग बात करें बायोफ्यूल, जैसे जट्रोपा हो गया, ठीक है, इसी तरीके से मीथेन, इस तरीके से अलग अलग गैस जो होते हैं जो प्रोड्यूस होती है नेचुरल रिसोर्सेज की बर्निंग से या फिर जो अलग अलग प्रोसेस होती है, इन सब के कारण से बायोगैस फ्रॉम वेस्ट, हाइड्रोजन, ठीक है, अल्कोहल से भी जैसे गैस, जैसे आप लोगों को मैंने गन्ना में बताया था गैसोहोल के बारे में बताया था, जिसमें 80% जो आप वो शुगर मोलासेस और 20% पेट्रोल, इस तरह से मिला के जो गैसोहोल तैयार किया जाता है जिससे ऑटोमोबाइल्स वगैरह चलाए जाते थे, तो वो भी हमारा क्या हो जाएगा, ये बायोफ्यूल का काम करेगा बच्चों, ठीक। इस तरह से enzymes and biocatalyst, biocatalyst enzyme को ही कहा जाता है बच्चों, क्योंकि एंजाइम क्या है, किसी भी रिएक्शन के रेट को बढ़ाने का या घटाने का काम करता है मुख्य रूप से, ठीक है ना। तो इसीलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, बायोकैटलिस्ट भी कहते हैं। किसको बायोकैटलिस्ट कहते हैं बच्चे? एंजाइम को कहते हैं। एंजाइम को जो है हम लोग बायोकैटलिस्ट भी कहा जाता है, ठीक। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में, यानी कि नाइट्रीकरण स्थिरीकरण, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के बारे में, जिसमें हम लोग जैसे बहुत सारे एंजाइम्स यूज होते हैं, नाइट्रोजनस, ठीक है, नाइट्रोजनेज एंजाइम का यूज होता है, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर, इस तरीके से सारे चीजों में जो है यहाँ पे यूज होगी। जैसे अल्गल बायोफर्टिलाइजर, जैविक उर्वरक का जो यूज करते हैं, तो ये सब हमारे क्या है, जैविक उर्वरक, तो ये भी हमारा एक तरह का एग्जाम्पल हो जाएगा बच्चा, ठीक है। तो ये सब चीज जो आप लोगों को ध्यान देना जरूरी है बच्चों, ठीक, क्लियर है यहाँ तक। तो ये सब क्या है, हमारे अलग अलग एरिया थे, अलग अलग ब्रांच थे बायोटेक्नोलॉजी का, जिनकी हमें अध्ययन करने की जरूरत है बच्चों, ठीक। उसके बाद अगला जो हम लोगों को ध्यान देना है कि प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, यानी कि इसके सिद्धांत क्या क्या है, ठीक है बच्चों। तो इसके सिद्धांत की अगर बात करोगे, ठीक है, अगर सिद्धांत की बात किया जाएगा बच्चों प्रिंसिपल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी में, तो सबसे पहले जो है आप लोगों को क्या समझना है, कि बायोटेक्नोलॉजी में आपके इसके दो बेसिक चीज़ों को हम लोगों को ध्यान देना है। सबसे पहले जो इसका दो ब्रांचेज है क्या क्या है, सबसे पहला ब्रांच है जेनेटिक इंजीनियरिंग और दूसरा ब्रांच असेप्टिक एनवायरनमेंट। जैसे कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या होता है, जैसे जेनेटिक लेवल पे अगर तुम इंजीनियर जैसे किसको कहते हैं, सिंपल समझिए, इंजीनियर मतलब जो इंजन के साथ छेड़छाड़ करे, जो इंजन को मॉडिफाई करे। इसी तरीके से जेनेटिक इंजीनियरिंग मतलब जेनेटिक लेवल पे जो आनुवांशिकी संगठन है किसी एक इंडिविजुअल व्यक्ति का या किसी एक पौधे का, किसी एक इंसेक्ट का, तो उसमें अगर किसी चीज किसी कथन कदाचित अगर आप बदलाव कर रहे हो उसी को जेनेटिक इंजीनियरिंग कहोगे। तो it involves techniques that alter the composition. Alter मतलब क्या हुआ कि इसको परिवर्तन, मुख्य रूप से तकनीक है जिसमें दो प्रकार होते हैं, जिसमें ऐसी तकनीक शामिल है जिसमें अनुवांशिकी सामग्री की संरचना को बदल देती है। ध्यान से समझना, ये अनुवांशिक सामग्री की संरचना को बदल देती है और इसके साथ क्या करती है, उसको डिजायर्ड जो आपका टारगेट ऑर्गेनिज्म रहेगा उसके अंदर इंट्रोड्यूस करती है। जैसे मान लीजिए सिंपल सी बात है, मान लो मुझे जैसे बीटी कॉटन की बात करते हैं, कपास में बीटी कपास आप सभी लोग पढ़े हो, तो बीटी कपास में क्या होता है, बैसिलस थुरिनजेनेसिस जो इंसेक्ट होती है उसका जीन जो है हम लोग कपास में डाल देते हैं, उसके बाद उसके अंदर रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता बिल्डअप होती है। तो ये क्या होता है, तो उसकी जेनेटिक अंदर मॉडिफिकेशन किया कि नहीं हमने किया, इसी को हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। नेक्स्ट जो है आपको असेप्टिक एनवायरनमेंट। असेप्टिक एनवायरनमेंट का मतलब होता है सड़न रोकने वाला एनवायरनमेंट। जैसे सेप्टिक असेप्सिस मतलब क्या होता है, ऐसे जहां पे हम लोग पैथोजन की एंट्री को प्रिवेंट करते हैं, यानी कि कहीं पर जो है पैथोजन ना घुसे, उसी चीज को हम लोग असेप्सिस कहते हैं। तो इसी तरह से असेप्टिक एनवायरनमेंट मतलब ऐसा एनवायरनमेंट जिसमें कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट को कहते हैं असेप्टिक एनवायरनमेंट। क्या कहते हैं, कंटामिनेशन फ्री, मतलब वहां पर कोई भी किसी तरह का जो है वहां पर जो है ये कंटामिनेशन नहीं होगा यहाँ पे, यानी कि वहां पे किसी तरीके से शुक्राणु, जीवाणु, कीटाणु, विषाणु ये सब चीजें वहां पे नहीं होगी, ये फ्री फ्रॉम the pathogens होगा, जिसके कहा जहाँ पे जो है ये बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स जैसे कि एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, एंजाइम बनाते हैं, ये सब बनाने के लिए जो है आपको हमेशा, जैसे देखो अगर हम बात करते हैं सिंपल एंटीबायोटिक, तो एंटीबायोटिक यूज क्यों करते हैं हम लोग बच्चों, तो एंटीबायोटिक इसलिए यूज किया जाता है ताकि बच्चे उसको कंज्यूम करके जो उसको बचाया जा सके, सिंपल सीधी बात है। लेकिन बच्चों यहाँ पर जो है असेप्टिक एनवायरनमेंट अगर होगा तो वहां पर कोई इन्फेक्शन ही नहीं होगी, तो वहां पर जो एंटीबायोटिक बनेगा वो शुद्ध बनेगा, प्योर बनेगा। जो पेनिसिलियम नोटेटम हमें डालना है सिर्फ वहां पे पेनिसिलियम नोटेटम होगा, पेनिसिलियम के अलग स्पीसीज की कंटामिनेशन नहीं होगी। तो ये चीजें जरूरी है बायोटेक्नोलॉजी के लिए, तभी हम जो जेनेटिक इंजीनियरिंग को एक अच्छे तरीके से जो हम लोग कर पाएंगे बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली जो है ध्यान देने की जरूरत है। चलिए उसके बाद अगला हम लोग बात करते हैं टूल्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग, यानी कि जेनेटिक अनुवांशिकी जो होती है उसमें क्या क्या टूल्स की जरूरत होगी। तो देखो सिंपल समझो, देखो सिंपल समझिए आपको इसमें करना क्या है। पहले तो दो अलग अलग जगह पे अपने अच्छे से अपनी जिंदगी जी रहे थे, अब यहाँ से हमने जीन को तोड़ा, यहाँ पे हमने जीन को जोड़ा, और उसके बाद यहाँ अंदर जो है चेंजेस आई और यहाँ से नए जीव की या नए वस्तु की जो है उत्पत्ति हुई। तो इसी पूरी प्रोसेस को ही हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं, अगर लेमैन के लैंग्वेज में अगर देखा जाए तो। लेकिन यहाँ पर अब ऐसा तो है नहीं भैया, यहाँ से तोड़ने के लिए भी कुछ एंजाइम चाहिए होगा, यहाँ जोड़ने के लिए भी कुछ एंजाइम चाहिए होगा, उसके अंदर उत्परिवर्तन जो चेंजेस होते हैं उसके लिए भी एंजाइम्स चाहिए होगी। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर क्या क्या टूल्स और क्या क्या यंत्र का प्रयोग होगा अनुवांशिक अभियांत्रिकी में, तो इस चीज को आपको बेसिकली यहाँ पे ध्यान देना होगा। तो प्राइमरी टूल्स जो चाहिए होता है वो है आपके रेस्ट्रिक्शन एंजाइम सबसे पहले, ठीक है, polymerase enzyme, ligase enzyme, vector and host organism, ठीक है। अब कहोगे सर ये सब क्या है, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है। बिल्कुल नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप लोग जो है, जो बच्चे बायोलॉजी बैकग्राउंड से उनको पल्ले पड़ेगा, एग्रीकल्चर बैकग्राउंड वाले को थोड़ा सा समझो पहले। अब क्या क्या होगा, पहले रेस्ट्रिक्शन एंजाइम काटेगा, पॉलीमरेज एंजाइम उसको बढ़ाएगा, लाइगेज एंजाइम उसको जोड़ेगा, वेक्टर उसको कैरी करने का काम करेगा और होस्ट ऑर्गेनिज्म जहां वो फिट होगा। तो ये सब चीज जब तक नहीं जरूरी रहेगा तब तक कहीं से काट के कहीं जोड़ोगे कैसे। तो यही सब आपके 5 टूल्स हैं जो बेसिकली जरूरी होती है। क्या क्या टूल्स जरूरी है? Restriction enzyme, polymerase enzyme, ligase enzyme, vector और होस्ट ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए ये सब चीजें जो है आवश्यक होती है। नेक्स्ट अब बात करोगे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को हम लोग मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं। ये पॉइंट को नोट कर लेना बच्चों कि कौन सा एंजाइम को मॉलिक्यूलर सीजर कहा जाता है सर, तो ये पूछा गया कई बार आपके एग्जाम में कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को भैया मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं। अब सीजर मतलब क्या होता है? कैंची। जैसे सिंपल अगर तुम लोग देखोगे तो कैंची का काम क्या है, अगर हम लोग सिंपल अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूलर सीजर्स, ये जो कैंची है वो क्या काम करता है, जैसे मान लीजिए हमें यहाँ से काटना है तो काटने का काम करेगा ये कैंची, ठीक है। तो सिंपल इसी को हम लोग क्या कहते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को जो है मॉलिक्यूलर सीजर कहा जाता है, क्योंकि ये हमारा क्या करता है, cut the DNA to be introduce. जिस डीएनए को हमें इंट्रोड्यूस करना है वेक्टर में, उस डीएनए को काटने का काम करता है, इसलिए हम लोग रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को क्या कहते हैं, मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं। और जहां पे हम लोगों को particular site on the DNA where the cut is made, वहां पे पाया जाता है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट जो होते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम दो तरीके से, एक एंडोन्यूक्लियस और दूसरा एक्सोन्यूक्लियस। अब भैया काटना जो है, अब वो काटना कैंची तो है, लेकिन अब कैंची बाहर के तरफ काटेगा कि अंदर के तरफ काटेगा, इसके हिसाब से वो दो प्रकार का, एंडो मतलब अंदर, एक्सो मतलब बाहर। सिंपल देखिए, चीजों को बायोलॉजी में हो चाहे एजी में ना, पढ़ने से ये नहीं कि बहुत ज्यादा बर्डन लेके मुड़ी पे वो बोझ लेके नहीं पढ़ना है, सिंपल चीजों को समझते हुए मजेदार तरीके से पढ़ेंगे, मजे आएगा, ठीक है। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का मतलब रेस्ट्रिक्ट करना, मतलब किसी को रोकना। तो भैया किसी को काट दोगे तो रोक ही जाएगा, कट गया किसी का, ठीक है। अब कटने के बाद दो प्रकार का, एंडोन्यूक्लियस, एक्सोन्यूक्लियस। एक्सोन्यूक्लियस जो है वो विद इन the DNA काटता है, कहाँ काटता है, इंडो मतलब विद इन the DNA, और ये क्या करेगा, एंड्स ऑफ the DNA, मतलब बाहरी जो पोर्शन होता है, आउटर पोर्शन पे। तो एक्सोन्यूक्लियस मतलब क्या होगा, आउटर पे, और ये क्या हो जाएगा समझने के लिए इनर पे। तो भैया इनर पे एक्सो, इंडो और आउटर पे एक्सो, ठीक, क्लियर है। यहाँ पर बस की टर्म्स को आप लोग पकड़ेंगे ना तो चीजें समझ में आ जाएंगी। अगला बात करते हैं हिंद 2 जो है बच्चों, फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। कौन सी हमारी फर्स्ट इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम है, तो हिंद 2। अब कहोगे सर ये हिंद 2 क्या है, तो देखेंगे अगर आप लोग यहाँ पे, ठीक है, तो हिंद 2 जो हमारा क्या है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो यूज होता है, और ये always cut at a particular point by recognising the particular base pair, ठीक है, क्योंकि हमें कहाँ काटना है ये भी तो रिकॉग्नाइज करना जरूरी है। पता चला डॉक्टर को काटना था कि ये पाइप और काट दिया दूसरा पाइप, तो क्या होगा, इनसा पेशेंट मर जाएगा। तो इसी तरीके से हम लोगों को भी टारगेट ऑर्गेनिज्म में जो हम लोग को फिट करना है वो पता होना जरूरी होता है। इसीलिए जो है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को जो हम लोग इस तरह से। अब इंडोन्यूक्लियस जो है क्या क्या एक्टिविटी करती है, तो सबसे पहले inspecting the length of the DNA sequence, पहले उसी डीएनए जो सीक्वेंस होती है उसकी लंबाई को पहले वो एक्सपेक्ट करता है, पहले पता लगाता है कितनी लंबी है। दूसरा पॉइंट क्या करता है, उसमें बाइंड टू the DNA, ठीक। अब इंडोन्यूक्लियस जो है डीएनए के साथ बाइंड करेगा तभी तो उसको काटेगा। जैसे सिंपल, पहले तो हमें मान लो सिंपल सी बात है, इसको हमें काटना है, तो इसको काटना तो पहले हम लोग को पता करना पड़ेगा इसकी लंबाई कि कहाँ से हमें काटना है। तो पहले तो हम लोग लंबाई नापेंगे, उसके बाद जहां पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है इस तरह से उसको पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे जाएंगे, यानी कि बाइंड टू the DNA. उसके बाद cut the two strands of the DNA at specific point, specific point में क्या करता है ये डीएनए के स्ट्रैंड को काटता है और इस तरह से वो सेपरेट हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग इसको मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं। और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड मतलब क्या होता है, जैसे देखो अगर न्यूक्लियोटाइड में देखोगे AGCT मान लीजिए एक है, तो इसका पैलिंड्रोम क्या हो जाएगा TGTCGA, मतलब एग्जैक्ट इसको ऐसे ना जाके फिर ऐसे जो आओगे ना, यही हमारा क्या कहलाएगा, पैलिंड्रोम कहलाएगा, ठीक है। पैलिंड्रोम मतलब होता है एग्जैक्ट उल्टा साइड से जो आते हो ना। तो palindrome sequence in the DNA, recognise specific palindrome sequence in the DNA and is the sequence of base pair that reads the same of the two strands where the orientation is to be reading. तो हम लोगों को पूरा जो है पॉइंट पढ़ने की जरूरत नहीं, बस पैलिंड्रोम क्या होता है इसको समझिए। जैसे ये हमारा ऐसे जा रहे हो तो इसका पैलिंड्रोम क्या हो जाएगा, इस तरह से, मान लीजिए उल्टा दिशा में जाएगा, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली समझना है। तो रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस से रिलेटेड इस चीज को समझ लेना। उसके बाद बात करेंगे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या करता है, तो cut the strand of DNA little away from the palindromic site. ये नहीं कि जहां पे पैलिंड्रोमिक साइट है वहीं पर जाकर नहीं काटता, थोड़ा सा दूर काटता है, ठीक। और यहाँ पे जो लाइगेज एंजाइम यहाँ देख रहे हो ये जोड़ने का काम करता है, एट their sticky ends, क्या करता है, ज्वाइन करने का। टू ज्वाइन जो होती है वो हमारा लाइगेज द्वारा होता है। तो लाइगेज का काम क्या है, ज्वाइनिंग, ठीक है। तो ज्वाइनिंग का काम हमारा लाइगेज का है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यानी कि एंडोन्यूक्लियस एक्सोन्यूक्लियस का काम काटने का था। तो यहाँ तक यही बस आप लोगों को यही चीजें, दो चीज अभी तक ध्यान देना है। उसके बाद डीएनए सीक्वेंस को ई कोलाई जो है इसका देखिए सीक्वेंस ये है GAATTC, तो इसका पैलिंड्रोम क्या हो जाएगा CTTAAG, यानी कि CTTAAG। तो ये हमारा क्या हो जाएगा भैया, इसका डीएनए सेगमेंट का सीक्वेंस हो जाएगा, पैलिंड्रोम सीक्वेंस जो है बच्चों ये हमारा CTTAAG हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली समझना है कि इसकी डीएनए सेगमेंट जो है आपका ये ई कोलाई से जो है TTC है कैसे, पैलिंड्रोम सीक्वेंस क्या होता है, ठीक। उसके बाद सेमी कंजर्वेशन डीएनए रेप्लिकेशन, इसको डिटेल में आप लोग बायोलॉजी में पढ़ोगे, पूरा प्रतीक सर आप लोगों को पूरा डायग्राम के साथ पढ़ाएंगे, इस तरह से एक डायग्राम बनता है, ठीक है। लेकिन हम लोगों को बस बेसिक समझना है कि सेमी कंजर्वेटिव डीएनए जो है ये सबसे पहली बार बैक्टीरिया इकोलाई में ही सबसे पहली बार पाया गया था। और इकोलाई से क्वेश्चन आता है, जैसे जेनेटिक स्टडी के लिए जो बैक्टीरिया यूज होता है, वो जेनेटिक स्टडी के लिए जो ऑर्गेनिज्म यूज होते हैं ना, उसमें बैक्टीरिया में कौन सा बैक्टीरिया यूज होता है भैया, तो इकोलाई जो है सबसे ज्यादा यूज होने वाला बैक्टीरिया है, इस चीज को ध्यान देना। और किसने किया था भैया, तो मैथ्यूज मेसेल्सन ने किया था और फ्रैंकलिन स्टाल ने किया था। तो ये दोनों ने जो इन्होंने पहली बार खोज किया था इसकी। उसके बाद बात करोगे बच्चों जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये एक टेक्निक है जो जेनेटिक रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी हम लोग पढ़ रहे हैं, उसका एक टेक्निक है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इस टेक्निक में क्या होता है, डीएनए फ्रेगमेंट को सेपरेट करता है after cutting the DNA by restriction enzyme. जो इंडोन्यूक्लियस है ना, वो जब डीएनए को काट देता है तो उसको सेपरेट करने का काम जो है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक द्वारा होता है। <clears throat> अब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक द्वारा देखोगे जो छोटा वाला पार्ट रहेगा वो सबसे दूर भागेगा, है कि नहीं। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक में जब हम लोग इस तरह सेपरेट करेंगे डीएनए को, तो डीएनए में जो छोटा वाला रहेगा वो दूर भागेगा और जो बड़ा वाला रहेगा वो सेंटर की तरफ आएगा। तो इसी तरीके से जो है सेपरेशन होती है। अब negatively charged molecules fragments can be separated by making them move towards the positive electrode. जैसे कि सिंपल आप समझो, जो डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सब आपके क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं। अभी क्वेश्चंस भी करेंगे हम लोग कुछ, ठीक है। तो जो नेगेटिवली चार्ज होता है वो क्या करेगा, पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ क्या करेगा, मूव करेगा अंडर the electric field. जैसे इलेक्ट्रोलाइसिस सिंपल आप लोग जानते हो, इलेक्ट्रोलाइसिस जैसे करते हैं ना कैथोड एनोड, ठीक है, उनके बीच में जो मूवमेंट होती है वही चीजें हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड में बढ़ता है। और यहाँ पर जो जेल यूज होता है ना, ये चीज ध्यान देना, कौन सा जेल यूज होता है भैया, क्वेश्चन पूछ सकता है। तो एगारोज जो जेल है ये यूज किया जाता है इलेक्ट्रोफोरेसिस के लिए। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में कौन सा जेल यूज होता है भैया, तो एगारोज जो जेल है वो यूज होता है, ठीक है। तो इस चीज को आप समझना, एगारोज जेल जो आप ये देख रहे हो यहाँ पे, यही चीजें यूज होती है, ठीक। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे जब डीएनए फ्रेगमेंट सेपरेट हो गया है, इसके आधार पे, अपने साइज के आधार पे, तो सीविंग इफेक्ट के बाद अब जब जो सेपरेट हो जाएगा तो appear orange in colour after staining. और स्टेनिंग के लिए कौन सा यूज करते हो, तो इथिडियम ब्रोमाइड यूज करते हो। दो चीजें यहाँ समझिए, स्टेनिंग करना क्यों जरूरी होता है। मान लीजिए अगर मुझे पता लगाना होगा, जैसे सभी लोग देखे होंगे लिटमस पेपर, तो सभी ने देखा है, लिटमस पेपर को कैसे हम लोग रेड से ब्लू में, ब्लू से रेड में टर्न हो जाता है। इसी तरीके से अगर बदलाव करनी है बच्चों, तो यहाँ पर जो हम लोग इथिडियम ब्रोमाइड को यूज करोगे एज अ स्टेन। तो स्टेनिंग के लिए कौन सा यूज करोगे, तो इथिडियम ब्रोमाइड। और उसके बाद बच्चों जो जेल यूज करोगे उसका नाम क्या है, एगारोज जेल, ठीक है। तो ये दोनों ही चीजें आपके लिए क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्लोनिंग वेक्टर।
क्लोनिंग वेक्टर मतलब क्या है, जो फॉरेन डीएनए को containing, a vector containing foreign DNA is called recombinant DNA, ठीक है। और रिकम्बिनेंट डीएनए मतलब क्या है, जहां पे फॉरेन डीएनए, फॉरेन डीएनए मतलब जो अपना नहीं है। जैसे अगर मान लो कोई यहाँ इंडिया में कोई विदेश से आया, दूसरे देश से आया, तो अपने देश का नहीं है ना, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, फॉरेनर कहेंगे। तो इस तरीके से फॉरेन डीएनए मतलब किसी अन्य इंडिविजुअल का जो डीएनए हम लोग ले रहे हैं तो उसे हम लोग फॉरेन डीएनए कहते हैं। तो डीएनए फ्रेगमेंट्स जो होते हैं, vector containing foreign DNA is called recombinant DNA. Recombinant DNA क्या होता है, वेक्टर कंटेनिंग फॉरेन डीएनए, और इसीलिए तो हम लोग इस टेक्निक को क्या कहते हैं, रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कहते हैं ना। अब जो प्लाज्मिड है ये कैपेबल है किस चीज के लिए, अपने आप को ऑटोनोमसली रेप्लिकेट करने के लिए with in suitable host. Plasmid के पास एक प्लाज्मिड जो है ये हमारा क्या होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। क्या होता है, प्लाज्मिड जो हमारा क्या है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। अभी ऊपर पढ़ेंगे हम लोग, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है ये हमारा, क्या होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। तो ये हमारा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो है ना, इस चीज को हम लोग भी पढ़ेंगे भी बच्चों, तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना है प्लाज्मिड, ठीक है। It is extra chromosomal DNA genetic material, यहाँ लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देंगे, बैक्टीरिया में होता है, ठीक है, और ऑल्सो किसी किसी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में होते हैं ये, ठीक। उसके बाद अब यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे थे ना रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के बारे में, तो देखो ये सब अलग अलग आपके एंजाइम्स है, जैसे PBUI, EcoRI I, ठीक है, हिंद 3 2, ठीक है। इस तरीके से आपके ये सारे जो है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स वगैरह ये सब है। अब हम लोग बात करेंगे कि क्लोनिंग के लिए क्या क्या फैसिलिटीज उसके अंदर होना चाहिए। तो सिंपल जो है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना जरूरी है। भैया वेक्टर है यानी कि वहां पे आके कुछ जुड़ेगा, तो भैया जुड़ने के लिए कुछ एक पॉइंट तो रहना चाहिए जहां पे ओरिजिन होगा। तो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन मतलब sequence from where replication starts, जहां से a piece of DNA when linked to the sequence it can be made to replicate within the host cell. जैसे मान लो कोई डीएनए, जैसे हमने टारगेट ऑर्गेनिज्म से हम लोग होस्ट ऑर्गेनिज्म में लेके आने के लिए, सिंपल टारगेट मतलब जैसे मान लो जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया है, वहां से हम लोगों को जीन कहाँ डालना था, ठीक है, प्लांट्स में, तो वहां से वो हमारा डीएनए जो आया, तो वो वहां से आके यहाँ जब फॉरेन डीएनए कंबाइन किया है ना, तो उसके लिए जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना बहुत जरूरी है। दूसरा जरूरी क्या है, तो सेलेक्टेबल मार्कर होना जरूरी है। सेलेक्टेबल मार्कर का काम क्या है, मार्किंग जानते होंगे सभी लोग, जैसे एनिमल हस्बेंड्री में भी हमने पढ़ाया आपको कैसे एनिमल्स को चिन्हित किया जाता है मार्कर्स, तो यहाँ पर भी क्या होगा बच्चों, सेलेक्टेबल मार्कर्स का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और सेलेक्टेबल मार्कर किस चीज में हेल्प करेगा, तो identifying and eliminating the untransformed cell को, ठीक है, और <clears throat> permitting the growth of transformed cell. जो ट्रांसफॉर्म्ड सेल होते हैं, जो ट्रांसफॉर्म मतलब परिवर्तित, परिवर्तित कोशिका, ठीक है, ट्रांसफॉर्म्ड सेल मतलब क्या होता है, परिवर्तित कोशिका। तो जो परिवर्तित कोशिका होगा, परिवर्तित कोशिका होगा उसका वृद्धि विकास, ठीक है, होगा, और जो नहीं होगा परिवर्तित उसका वृद्धि विकास क्या होगा, बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए जो है ये क्या करता है, एलिमिनेट कर देता है अनट्रांसफॉर्म्ड सेल को और परिवर्तित कोशिका को प्रमोट करता है। तो इसी चीज को हम लोग सेलेक्टेबल मार्कर होना जरूरी है। नेक्स्ट है क्लोनिंग साइट। क्लोनिंग साइट मतलब जहां पे ज्वाइनिंग ऑफ the DNA जो होगा विद the presence of किसके कारण से, तो लाइगेज एंजाइम प्रेजेंस, तो उस तरह के आपके जो है वहां पे क्लोनिंग साइट होना भी जरूरी है। यानी कि किसी भी वेक्टर के लिए जो है तीन चीज होना जरूरी है, एक ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना जरूरी है, दूसरा सेलेक्टेबल मार्कर होना जरूरी है, और तीसरा आपका जो है क्लोनिंग साइट्स होना भी जरूरी है बच्चों, ठीक है। तो ये सब चीजों को आपको बेसिकली समझना है, ठीक। उसके बाद जो है बच्चों vectors for cloning in animal and plant. Animal and plant में जो वेक्टर यूज करते हैं सबसे ज्यादा जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है बच्चों, इस पॉइंट को नोट कर लेना। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस जो है बच्चों ये एक पैथोजन है जो सेवरल डाइकोट प्लांट में एबल है किस चीज को, डीएनए को डिलीवर करने के लिए, ठीक है। जिसके कारण से क्या होता है, नॉर्मल प्लांट सेल परिवर्तित होकर tumour and direct these tumour cells to produce the chemicals required by the pathogen, ठीक। And the tumor inducing plasmid of the Agrobacterium tumefaciens is modified by into a cloning vector। तो यहाँ पर भी जो जैसे देखिए दो चीजें होती हैं, अभी मैं बताऊंगा आप लोगों को कि टी जो बीटी कॉटन में भी क्या जिम्मेदार है, कौन सा एंजाइम कैसे किस तरह से किसको इफेक्ट करता है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन थोड़ा सा डिटेल में ही हम लोग पढ़ेंगे ये चीजों को, क्योंकि आपकी जो बेसिक है ना <clears throat> ये काफी एग्रीकल्चर वाले बच्चों की ये बेसिक इस चैप्टर में काफी लो रहती है, ठीक है। इसलिए हम लोग छोटी छोटी पॉइंट्स को जो आप लोगों को यहाँ पे बताएंगे। तो सबसे पहले जो यूज होता है वेक्टर के लिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस। अब ये क्या है, तो ऐसा काम है जो टीडीएनए को डिलीवर करता है किस में, नॉर्मल प्लांट को ट्रांसफर कर देता है ट्यूमर सेल में, और जो ट्यूमर सेल होते हैं वो क्या करते हैं, वही केमिकल सेक्रेट करते हैं जो हमें जरूरत होती है। उसके बाद क्या होता है, चेंजेस हो जाते हैं। तो इस चीज को आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे बच्चों अगला कि यहाँ पे application of biotechnology in agriculture, ये सबसे इंपॉर्टेंट है और इसी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो जेनेटिकल इंजीनियरिंग क्रॉप, जैसे हम लोग अभी बात करते हैं ना जीएमओ क्रॉप की बात करते हैं। जीएमओ मतलब होता है बच्चों genetically modified crop, genetically modified crop. तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप की अगर हम बात करते हैं बाबू लोग, तो इस चीज को आपको बेसिकली समझना पड़ेगा। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स की अगर बात करोगे ना, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा बायोटेक्नोलॉजी का यूज अगर एग्रीकल्चर में होता है तो जीएमओ क्रॉप पे होता है। अगर हम बात करेंगे तो वर्ल्ड में जो पहला था, वर्ल्ड में फर्स्ट जो था बच्चों वो कपास था। वर्ल्ड में फर्स्ट हमारा जो है वो टोबैको है बच्चों, तंबाकू। और इंडिया में जो अगर बात करोगे फर्स्ट, तो इंडिया में जो भैया जो फर्स्ट था वो था हमारा कॉटन। क्या था बच्चे? कॉटन था। तो इन दोनों ही चीजों को आपको बेसिकली समझ लेना है, कपास के बारे में और तंबाकू के बारे में, ठीक। तो ये जो हमारे जेनेटिकली जो बीटी गोल्डन राइस, अब गोल्डन राइस में जो क्राई जीन के बारे में अभी बातें करूंगा मैं, बीटी कॉटन में क्राई जीन के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो गोल्डन राइस जैसे आप देखते हो ना, गोल्डन राइस क्या है, जीएस खुश को जाना है। गोल्डन राइस में इंगो पोर्टिकस और पीटर बेयर ने जो है दोनों ने बनाया था। जीएस खुश ने सुपर राइस बनाई थी। तो गोल्डन राइस में क्या था, जेनेटिकली जो है इनको मॉडिफाई करके विटामिन ए वाले जो जीन है उसको उसके अंदर इनकॉर्पोरेट किया गया था। उस विटामिन ए प्रचुर मात्रा में उसमें पाया जाता था ना, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, गोल्डन राइस। अब पीटी कॉटन जो था वो क्या था, इंसेक्ट रेसिस्टेंट है। क्या है ये, इंसेक्ट रेसिस्टेंस। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बीटी कॉटन जो है वो क्या है, इंसेक्ट रेसिस्टेंस है कि वायरस रेसिस्टेंस है, तो इंसेक्ट रेसिस्टेंस है। गोल्डन राइस जो है वो क्या है, विटामिन ए रिच है, ठीक है बच्चों। <clears throat> यही सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि golden rice is rich in which of the following vitamin, तो आप बताओगे विटामिन ए। बीटी कॉटन कैसा है, इंसेक्ट रेसिस्टेंस या फिर आपका पैथोजन रेसिस्टेंस, वायरस रेसिस्टेंस, ठीक है, बैक्टीरिया रेसिस्टेंस, तो आप बताओगे इंसेक्ट रेसिस्टेंस, ठीक है। और कौन सा इंसेक्ट रेसिस्टेंस, तो भैया बॉलवर्म, जो सूंडी कीड़ा होता है ना, बॉलवर्म के लिए वो रेसिस्टेंस होता है, ठीक है। अब ये स्पॉटेड बॉलवर्म हो सकता है, पिंक बॉलवर्म हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है पेस्ट रेसिस्टेंस टोबैको प्लांट, जो टोबैको में भी जो है कीट प्रतिरोधी, ठीक है, यहाँ पर भी क्या होगा, कीट प्रतिरोधी, ठीक है, कीट प्रतिरोधी, ठीक है, कीट प्रतिरोधी, कीट प्रतिरोधी जो तंबाकू का जो पौधा था, तंबाकू, तंबाकू, तो ये भी हमारा क्या है बच्चों, एक तरह का पेस्ट रेसिस्टेंस टोबैको प्लांट है। नेक्स्ट है हमारा virus resistant plant. Virus resistant plant में अगर देखोगे तो वायरल इन्फेक्शन नहीं होगा <clears throat> जैसे कि आपका पोटैटो में, पपाया में और पल्म में, which were all transgenic of virus, जिसमें कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल होता है, सीपी जीन रिस्पॉन्सिबल होता है, और not because they produce virus CP but due to RNA mediated resistance mechanism. ये आरएनए मेडिएटेड रेसिस्टेंस मैकेनिज्म मतलब क्या हुआ कि आरएनए प्रेरित प्रतिरोधी, आरएनए प्रेरित प्रतिरोधी, ठीक है, आरएनए प्रेरित प्रतिरोधी जो किस्म है बच्चों वो आपका क्या है, वायरस रेसिस्टेंट प्लांट है। और फ्लेवर सेवर पोटैटो, ये तो आपका कालजन कंपनी ने बनाया था। कौन से कंपनी ने बनाया था भैया, कालजन कंपनी ने बनाया था, ठीक है, कालजन कंपनी ने बनाया था। अब होता क्या था इसमें, तो देखिए जैसे डिलेड राइपनिंग वैरायटी है, ये क्या था, डिले राइपनिंग वैरायटी, मतलब ये देर से पकने वाली डिलेड राइपनिंग वैरायटी है, ठीक है, delayed ripening variety, delayed ripening variety है ये, ठीक है, मतलब देरी से पकने वाली किस्म, देरी से पकने वाली किस्म, ठीक है, तो इसी को हम लोग कहते हैं delay ripening variety, flavour saver, ठीक। अब यहाँ के बाद अगर हम लोग बात करेंगे एक क्वेश्चन, ये कुछ 4-5 क्वेश्चन हम लोग पढ़ लेते हैं बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड, ठीक है, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं भी है, इसलिए कुछ एमसीक्यूज करवा देता हूँ। From the following statement identify the incorrect statement that describe the characteristics of restriction endonuclease, यानी कि इनमें कौन सा स्टेटमेंट गलत है, यानी कौन सा कथन जो है आपका गलत है। यहाँ आंसर दिया हुआ ऑलरेडी बी, ठीक है, लेकिन हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे पहले सारे पॉइंट्स और उसके बाद डिसाइड करेंगे। Enzyme that cut DNA molecule at an identified position within DNA, सही बात है भैया, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है काटने का काम ही तो करता है, यानी कि ये हमारा कथन सही है। Next, enzyme binds the DNA at a specific site and cut only one of the two strands, ये तो बिल्कुल गलत बात है भैया, बाइंडिंग का काम तो ये करता ही नहीं है, बाइंडिंग का काम के लिए तो अलग से वहाँ क्लोनिंग वेक्टर्स, उसके बाद <clears throat> ligase जोड़ने के लिए तो ये सब चीजें इन्वॉल्व है, ठीक। Enzyme binds the DNA at specific site and cuts only one of the, ये गलत है। Next, enzyme cut the sugar phosphate backbone at specific site on each strand, सही है।
ठीक है। नेक्स्ट है restriction enzyme recognises specific palindrome nucleotide sequence, सही बात है भैया, और उसी पैलिंड्रोम न्यूक्लियोटाइड जो होता है उसके से बगल में, जस्ट बगल में काटता है, ताकि जब बाद में वो उधर जाएगा तो रिवर्स होकर फिर से रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो होता है उसमें रिवर्स होकर ऑर्डर में फिर से वो अपना पुराने फॉर्म में आ जाएगा। इसीलिए जहां पे पैलिंड्रोम होगा उसे थोड़ा सा बगल में हम लोग कट लगाते हैं। और कौन सा एंजाइम से कट लगाते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम कह लीजिए, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कह लीजिए, इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम कह लीजिए, तो सारे एंजाइम सेम है, या फिर मॉलिक्यूलर सीजर कह लीजिए। तो ये इस तरह से आपको ध्यान देने की जरूरत है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा गलत था, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, what is the correct order of step in polymerase chain reaction, यानी कि पीसीआर जो होता है, पीसीआर का फुल फॉर्म आप लोग ध्यान दे दीजिएगा, polymerase chain reaction, polymerase chain reaction. यहाँ पर भी जो है जैसे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के बाद जो है वहाँ पे पॉलीमरेज चेन रिएक्शन होता है पीसीआर। अब उसमें जो है बच्चों आपको ध्यान क्या देना है, डीएई इसका करेक्ट सीक्वेंस है। डीनेचुरेशन पहले होता है, फिर एनिलिंग होता है, फिर एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन मतलब विस्तार, एनिलिंग जैसे कि आप लोग जानते हो जब मेटल एक्सट्रैक्शन आप लोग पढ़ोगे केमिस्ट्री में, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, एनिलिंग, चिलिंग, इस तरह से बहुत सारे उसमें जो है टर्म्स होते हैं, तो वहाँ पे एनिलिंग जो है आपको पीटने वाला है, ठीक। और डीनेचुरेशन आपको पता ही है, डीनेचुरेशन ऑफ एंजाइम्स, जिसमें एंजाइम्स विघटन होकर जो है अपना क्रियात्मक जो पूरा नहीं कर पाते। तो इस तरीके से जो तीन आपका सीक्वेंस है, DAE denaturation, ठीक है, एनिलिंग और एक्सटेंशन, ये आपका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है बच्चों आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, डीएनए फ्रैगमेंट्स are अब positively negatively charge, neutral, either negative और पॉजिटिव चार्ज। भैया ये सब हमारे नेगेटिवली चार्ज होते हैं, और ठीक है, और वहां पे जो प्रोटीन होती है ना वो पॉजिटिवली चार्ज होती है, ये तो आप लोगों को मैंने बताया था अभी जस्ट ऊपर ही डिस्कस किए थे हम लोग ना, तो ये भी आपका क्लियर है। उसके बाद बात करते हैं अगला क्वेश्चन जो था, ड्यूरिंग the jail electrophoresis, यानी कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में दो क्वेश्चन बताया था। स्टेन के लिए हम लोग इथिडियम ब्रोमाइड यूज कर रहे थे, इथिडियम ब्रोमाइड जो है बच्चों एज ए स्टेन यूज हो रहा था, इथिडियम ब्रोमाइड, ठीक है। ये क्यों यूज हो रहा था भैया, एज ए स्टेन यूज हो रहा था। किस चीज से यूज हो रहा था, एज ए स्टेन यूज हो रहा था। और दूसरा क्या था बच्चों, एगेरोज जेल था। क्या था, एगेरोज। एगेरोज जो है क्या था, यूज हो रहा था, एज अ जेल यूज हो रहा था जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक में, ठीक है। तो इस दोनों चीजों को जो आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत होगी, ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो इथिडियम ब्रोमाइड और ये दोनों को पॉइंट पे समझना है। अब यहाँ क्या बोला है, smaller the fragment the farther it moves, यानी कि सही बात है भैया, जो जैसे अगर मान लो किसी एक चीज को बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़े हैं, उसको मैं ऐसे करके जोर से घुमाऊंगा तो जो भैया हल्का रहेगा वो दूर भागेगा, यानी कि हमारा कथन क्या था, सही था। तो मूवमेंट, ठीक है, what is the criteria, तो सही है, the smallest particle the further it moves, positive charge fragments move to the further end, ये कोई जरूरी नहीं क्योंकि नेगेटिवली चार्ज डीएनए मूव कर रहा है, negative charge fragments do not move, ये तो बिल्कुल गलत। The largest the fragment size the farther it's move, ये भी गलत है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही था, the smaller तो दूर, जो जितना भारी रहेगा वो सेंटर के पोर्शन पर रह जाएगा, दूर भाग ही नहीं पाएगा, जो जितना हल्का रहेगा उतना दूर भागेगा, यानी कि ये हमारा जो कथन था वो सही था। अगला क्वेश्चन क्या है, Stirred tank bioreactors. अब देखो स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर जो है ना, ये कहाँ से पूछा गया है, तो बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन जो है हम लोग बायोगैस बनाने में भी यूज करते हैं। जैसे बायोगैस जो जानते हो, गोबर गैस इस तरह से जो होती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, बायोगैस कहते हैं। तो यहाँ पर जो बायोगैस बनाने के लिए भी आपका ये यूज होता है। अब इसका काम क्या है, purification of product, addition of preservation, ability to increase. तो देखो स्टीयर जब करते हो तो ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका मेथड सही है। अब इसको बहुत ही सरल एक एग्जांपल बताता हूँ भैया, आप लोगों ने देखा होगा जहां पर जिसके घर पे तालाब है, क्या है बच्चों, तालाब है, तो तालाब है तो आपने देखा होगा तालाब जहां पे होता है तो वहां पर एक मशीन टाइप का कहीं कहीं लगाते हैं लोग, जो क्या करता है वो घूमेगा, घुर्मी की तरह घूमता है, जैसे जो किसकी तरह बता दे, जैसे हाँ विंड मिल जो होता है तो विंड मिल ऊपर घूमता है, नीचे टरबाइन लगी रहती है, वो टरबाइन जब रोटेट करती है बाबू, तो जब टरबाइन रोटेट करता है तो क्या होता है, टरबाइन रोटेट करने के बाद जो वहां पर हलचल होती है। इसी तरीके से वाटर जो मछली जहां पे पाली जाती है वहां पर भी वो टरबाइन जब घूमता है ना तो वाटर की मूवमेंट को बहुत जोर से हिलाता है, जिसके कारण से वहां ऑक्सीजन की मात्रा जो है बढ़ जाती है, जिसके कारण से मछलियों को ऑक्सीजन मिल पाता है। इसलिए उसको हमेशा जो है चला देना चाहिए, कभी कभी जो आप फार्म पे रखते हो एक बार दिन में चला देना चाहिए, 1 से 2 बार, तो अवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सीजन इंक्रीज होता है। इसी तरीके से स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर में भी जो स्टीयरिंग करते हैं ना, उसके कारण ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है। <coughs> कहोगे सर ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी बढ़ने से क्या होगा, तो बाबू लोग ऑक्सीजन की जब अवेलेबिलिटी बढ़ेगा मेरे मुन्ना, तो उससे क्या होगा, आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो डिकम्पोजिशन जो सड़न का कार्य करा रहे सूक्ष्म जीव हैं वो बेहतर तरीके से जीवित रह पाएंगे, यानी कि जो सूक्ष्म जीव हैं वो बेहतर तरीके से रह पाएंगे। इसीलिए जो है हम लोगों को ऑक्सीजन की जरूरत होती है सूक्ष्म जीवों को जीवित रखने के लिए जो है बच्चों हम लोग इस चीज को यूज करते हैं। इस चीज को आपको बेसिकली समझ लेना है। अगला हम लोग बात करेंगे बच्चों इस तरह से, नेक्स्ट जो है अब synthesising enzyme, synthesising enzyme, joining enzyme और अल्कलाइन फॉस्फेटेज, ये कुछ अलग अलग एंजाइम्स और हैं। जैसे इतना ही एंजाइम नहीं था कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम और इंडोन्यूक्लियेज, एक्सोन्यूक्लियेज और आपका मॉलिक्यूलर सीजर और लाइगेज, नहीं। सिंथेसाइजिंग एंजाइम क्या होते हैं, सिंथेसाइजिंग नाम में ही है, सिंथेसाइज करने का काम, मतलब ये एंजाइम क्या करेगा, निर्माण का कार्य करेगा। क्या करेगा भैया, निर्माण का कार्य करेगा, निर्माण का कार्य करेगा हमारा ये एंजाइम जो होगा वो निर्माण का कार्य करेगा। तो रिस्ट्रिक्शन जो सिंथेसाइजिंग एंजाइम है, these enzymes are used to synthesize new strands of DNA, यानी कि नए जो डीएनए का निर्माण करेगा या कंप्लीमेंट्री एग्जिस्टिंग डीएनए और आरएनए टेम्पलेट को। और ठीक है, ये दो टाइप का होता है, क्या क्या होता है, एक रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है और एक डीएनए पॉलीमरेज होता है। अब देखो कि भैया रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज और डीएनए पॉलीमरेज दोनों का काम अलग अलग होता है। जैसे डीएनए पॉलीमरेज है वो सिंथेसिस करेगा कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए को, ठीक है, ऑन डीएनए टेम्पलेट पे। और ये जो आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है, ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन समझते होगे तुम लोग, जैसे मैंने आपको जेनेटिक्स में बताया था कि जैसे डीएनए से जब भैया आरएनए बनता है, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं इस प्रोसेस को, ट्रांसक्रिप्शन।
ठीक, अब जब आरएनए से भैया जब डीएनए बनता है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, और ये ज्यादातर बैक्टीरिया वायरस वगैरह में पाया जाता है, तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। ठीक, यानी कि उल्टा हो रहा है, जैसे रिवर्स गियर में गाड़ी पीछे की तरफ खींचते हैं इसी तरह से। तो यहाँ पर जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है वो भी सिंथेसिस करेगा किसको, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए का ही सिंथेसिस। एंजाइम जब नाम है तो उसका काम तो निर्माण करने का ही है, तो ये हमारा क्या करेगा, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए का ही निर्माण करेगा दोनों। लेकिन ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज जो है वो आरएनए के टेम्पलेट पे बनाएगा और डीएनए पॉलीमरेज जो है वो डीएनए के टेम्पलेट पे बनाएगा। यानी कि एंजाइम होना तो दोनों में कंप्लीमेंट्री डीएनए का ही निर्माण है। जैसे हम लोग बात करते हैं ना, अभी आएगा सीडीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, यही क्वेश्चन CUET 2021 का क्वेश्चन था कि सीडीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, जो आपका BHU का exam 2021 में हुआ था, जो पूछा था सीडीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो कंप्लीमेंट्री डीएनए होता है भैया। तो इसी तरह से ज्वाइनिंग एंजाइम जो है मतलब जो जोड़ने का काम करेगा, helps in joining the fragment, जिसमें एक हमारा डीएनए लाइगेज होता है जो कि इकोलाई को ज्वाइन करता है डीएनए फ्रैगमेंट से, ठीक है। तो ज्वाइनिंग एंजाइम्स को हम लोग क्या कह सकते हैं, मॉलिक्यूलर ग्लू कह सकते हैं। इस चीज को ध्यान दो, जैसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो होता है उसको हम लोग मॉलिक्यूलर सीजर कहते हैं। क्या कहते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को, मॉलिक्यूलर सीजर। इसी तरीके से जो बच्चा दूसरा जो एंजाइम है मॉलिक्यूलर सीजर कहते हो इसको, ठीक। इसी तरीके से जो दूसरा एंजाइम है यहाँ पे आपका क्या है, वो है आपका डीएनए लाइगेज। तो इसको जो है हम लोग मॉलिक्यूलर ग्लू कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, मॉलिक्यूलर ग्लू कहते हैं। मॉलिक्यूलर ग्लू इसलिए कहते हैं क्योंकि चिपकाने का काम करता है। तो मॉलिक्यूलर ग्लू स्टिक जो आप लोग देखते हो तो वो भी तो चिपकाने के लिए यूज होता है ना, इसीलिए आपको ध्यान देने की जरूरत है। अब अल्कलाइन फॉस्फेटेज जो है वो क्या करेगा, तो फॉस्फेट ग्रुप को कट ऑफ करेगा from the 5 end of the linearized sequence and prevent its recircularization. यानी कि जैसे मान लो अब ये 5 एंड और 3 प्राइम और 5 प्राइम तो आप लोग जानते हो, जैसे डीएनए की जब स्ट्रक्चर इस तरह से हम लोग बनाते हैं तो यहाँ पर देखते हैं ना 3 प्राइम से ये 5 प्राइम, फिर ये 5 प्राइम से ये 3 प्राइम, इस तरीके से जब चलता है तो 5 प्राइम वाली जो एंड होती है ना उसको वो काट देता है, ताकि ऐसे जब नहीं काटोगे तो वो क्या हो सकता है, जब सेपरेट होते समय वो जैसे सिंपल जैसे ऊन का जो थैली होता है, जैसे सभी लोगों ने आपने देखा होगा घर पे जब मम्मी वगैरह जब ऊन से जो स्वेटर वगैरह बुनती है तो उस समय आप सभी ने देखा होगा, तो वहां पे इस तरह से ऊन का गोला जब निकल जाता है तो वो फिर क्या बोलते हैं उसको, जैसे उसी में उलझ के रह जाता है, उसको हम लोग नहीं सेपरेट कर पाते। इसी तरीके से चीजें यहाँ ना हो, इस चीज के लिए हम लोग अल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम यूज करते हैं, ठीक। उसके बाद जो आप लोगों को मोस्ट कॉमनली यूज्ड मैट्रिक्स क्या है, एगेरोज है। जेल जो यूज होता है वो एगेरोज है। और ये कहाँ से एक्सट्रैक्ट होता है, सी वीड्स से होते हैं, जो समुद्री शैवाल जो होते हैं समुद्र में जो पाए जाते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स, उन्हीं से जो है ये एगेरोज एक्सट्रैक्ट होता है। अब डीएनए फ्रैगमेंट्स को विजुअलाइज हम लोग स्टेनिंग के बाद कर सकते हैं। वो स्टेनिंग के लिए क्या स्टेन यूज होता है, इथिडियम ब्रोमाइड यूज होता है स्टेनिंग के लिए। स्टेन तो कौन सा स्टेन यूज होता है, कौन सा जेल यूज होता है, तो एगेरोज जेल यूज होता है। और कौन सा स्टेन यूज होता है, तो आपका ये स्टेन जो है इथिडियम ब्रोमाइड यूज होता है। अब सेपरेटेड बैंड्स ऑफ डीएनए जो होते हैं वो एगेरोज जेल से आउट हो गए, extracted from the gel piece, और this step is called elution. तो इल्यूशन का डेफिनेशन अगर कभी क्वेश्चन पूछे ना, तो इल्यूशन मतलब क्या होता है, तो सिंपल जो आपका सेपरेटेड डीएनए होता है उसको एगारोज जेल से कट आउट करके उसको जेल पीस से एक्सट्रैक्ट करते हैं, और इसी प्रोसेस को जो एक्सट्रैक्शन ऑफ जेल पीस जो होती है उसी को हम लोग डीएनए के अलग अलग बैंड को एगारोज जेल से काटे जाते हैं और जेल के टुकड़े से निकाले जाते हैं। इस चरण को ही हम लोग क्या कहते हैं, इल्यूशन कहते हैं बच्चों, ठीक है। अब जो हम लोग यहाँ पे प्लाज्मिड की बात कर रहा था मैं, प्लाज्मिड क्या होता है बच्चों, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। ये चीज ध्यान देना कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो कहाँ पर ज्यादातर बैक्टीरिया वगैरह में पाया जाता है, ठीक है। अभी हम लोग microbiology जब डिस्कस करेंगे तो आपको जब बैक्टीरियल सेल की डायग्राम दिखाऊंगा तो वहां पे आपको बेहतर तरीके से प्लाज्मिड और बेहतर तरीके से डायग्राम के रूप में समझ में आएगा। अब प्लाज्मिड जो होता है बच्चों रिकॉम्बिनेंट के लिए बैक्टीरिया वगैरह में यूज यही करेगा, ठीक है। जोड़ने का काम डीएनए लाइगेज करेगा, काटने का काम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम करेंगे। तो बेसिक यही चीजें आप लोगों को ध्यान देना है। नेक्स्ट अब बात करोगे वायरस में, तो DNA of certain virus is also suitable to work as a vehicle DNA, यानी कि वेक्टर के रूप में काम कर सकता है, जैसे कि बैक्टीरियोफाज। अब बैक्टीरियोफाज क्या है, बैक्टीरिया वायरस है, यानी कि एक बार क्वेश्चन पूछ दिया था बैक्टीरियोफेज क्या होता है, तो बैक्टीरियोफाज जो है वो है वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया। क्या है ये, वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया, यही क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में, वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया। तो इस चीज को ध्यान दे देना, ठीक है। तो वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया जो है ये आपका पहला हो जाएगा, ठीक। इस चीज को समझिएगा। Has been used for transferring lac genes of E coli into haploid cells of tomato, और टोमेटो में ही यूज किया गया था। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे पैसेंजर डीएनए के बारे में। पैसेंजर डीएनए क्या है, तो जैसे गाड़ी में, जैसे ध्यान से देखो, गाड़ी में जो बैठता है उसको पैसेंजर कहते हैं और गाड़ी जो चलाता है उसको ड्राइवर कहते हो। तो जो डीएनए का ट्रांसफर्ड हो रहा है एक डीएनए से दूसरे पे, उसी को हम लोग क्या कहेंगे भैया, पैसेंजर डीएनए कहेंगे। और व्हीकल डीएनए के रूप में वायरस भी यूज कर सकते हो या फिर अन्य वेक्टर का यूज कर सकते हैं ना। तो व्हीकल डीएनए और पैसेंजर डीएनए दोनों में अंतर क्या होता है, जैसे एक गाड़ी बस हो गया, उसमें जो चीजें ट्रांसफर हो रही है वो पैसेंजर डीएनए कहलाएगा, जो ट्रांसफर कर रहा है वो व्हीकल डीएनए कहलाएगा। तो वायरसेस भी जो होते हैं, कुछ कुछ विषाणु जो है वो एज अ व्हीकल डीएनए काम कर सकते हैं। तो इस चीज को आपको बेसिकली समझना होगा। नेक्स्ट सीडीएनए का फुल फॉर्म आपको ध्यान देना होगा, यही एग्जाम में पूछ दिया था, 2021 का क्वेश्चन था ये बच्चों, ठीक है। 2021 का जो एग्जाम हुआ था आपका, वहां पे ये क्वेश्चन पूछ दिया गया था। तो इस चीज को सीडीएनए का फुल फॉर्म क्या था, कंप्लीमेंट्री डीएनए। एसडीएनए का फुल फॉर्म क्या है, सिंथेटिक डीएनए, ठीक है। अब उसके बाद जो आपका रैंडम डीएनए, आरडीएनए अगर क्वेश्चन पूछ दिया तो रैंडम डीएनए जो होता है ये फ्रैगमेंट्स हैं जो कि जब एक बार क्रोमोसोम टूटता है तो उसके बाद रैंडमली जो छोटे छोटे जो पिगमेंट्स बनते हैं फ्रैगमेंट्स। जैसे मान लो एक बार तुम लोग सभी लोग, अभी गर्मी का मौसम है, आप सभी लोग जूस कॉर्नर या फिर सेक पीने जाते होगे, तो जो आइस होता है उसको कैसे वो लोग थूड़ते हैं और फोड़ के उसको थोड़े थोड़े टुकड़े में विभाजित करते हैं। तो जब वो छोटे छोटे जो टुकड़े कण जो बच जाते हैं वो हमारा क्या कहला जाता है, स्मॉलर फ्रैगमेंट्स, यानी कि रैंडम डीएनए। और जो मेन जो रहेंगे वो आपका अभी इस तरह से रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का पूरा जो आपका यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे इकोलाई से प्लाज्मिड ने इस तरह से बाइंड किया, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज ने इसको काटा, ठीक। अब यहाँ पे इसके साथ ये स्टिकी एंड्स आके यहाँ पे लाइगेज ने इसको जोड़ा, यहाँ पे जुड़ गया ये इस तरह से, और फिर उसके बाद इसके अंदर जो है चेंजेस आ गए और यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट डीएनए से नए इंडिविजुअल का निर्माण हो गया। पहले ऐसा था, बाद में ऐसा हो गया। तो इस तरीके से जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पूरी तरह से चलता है। अब बीटी कॉटन की बात कर लेते हैं, तो बीटी कॉटन क्या है? First transgenic plant in India, ये आपको बताया था मैंने, first transgenic plant in India, transgenic plant in India. तो इंडिया में जो पहला ट्रांसजेनिक पौधा है वो हमारा कौन सा हो जाएगा? बीटी कॉटन। और बीटी कॉटन जो है, बीटी का मतलब था बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक। और ये कैसा है? तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। कभी क्वेश्चन पूछ दिया कि बीटी कॉटन में जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस यूज हो रहा था भैया वो कैसा बैक्टीरिया था? तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया था, ठीक। और ये प्रोड्यूस क्या करता है? क्राइजीन्स को प्रोड्यूस करता है। कौन सी? क्राई प्रोटीन्स। और क्राई प्रोटीन के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल होता है बच्चों उसको हम लोग क्राइजीन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्राइजीन आपको ध्यान देना होगा। Cry protein is isolated and then transfer to several crop. और यही क्राई प्रोटीन जो है जब हमारे अलग अलग पौधों में जाता है तो वहां पर वो नुकसान पहुंचाता है कीट को, ठीक है। यही क्राइजीन अब कैसे कीट को नुकसान पहुंचाएगा? तो उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में जाके जो उसका मिड गट का जो एपिथेलियल सेल रहता है ना, जो मिड गट, जैसे हम लोग अगर बात करेंगे स्टोमक में, तो हम लोगों का बॉडी का अगर बात किया जाएगा तो क्या होता है, माउथ से इंटर होता है, फिर intestine, small intestine, large intestine या रेक्टम, इस तरह से पूरा चलता है पाचन तंत्र में। तो इसी तरीके से जो मिड गट होता है ना उसमें जाके ये क्या करता है, उसको फाड़ने का काम करता है, और जिसके बाद स्वेलिंग हो जाती है वहां पे और lysis and eventually causes the death of the insect, और कीट क्या होता है, मर जाता है। तो कीट के जो है किसको, तो अल्कलाइन पीएच के कारण से, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान देना होगा कि बीटी टॉक्सिन प्रोटीन, जिसको हम लोग क्राई प्रोटीन कहते हैं, क्या प्रोटीन कहते हैं भैया? क्राई प्रोटीन कहते हैं। और जो जीन रेस्पॉन्सिबल होता है क्राइजीन कहते हैं। तो इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन है, जब एक बार इंसेक्ट ने उसको इंजेस्ट किया, खाया, तो वो कन्वर्ट होकर एक्टिव फॉर्म में चला जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पर अल्कलाइन पीएच रहेगा। जैसे होता है ना, कुछ लोगों को देखोगे, जैसे छोटा बच्चा जो रहता है, घर घर का एग्जांपल बता रहे हैं, जो छोटा बेटा रहेगा वो एकदम डरे डरे रहेगा सबके सामने, ठीक है, कि भाई भैया पीट ना दे, दीदी पीट ना दे, लेकिन जैसे पापा आएंगे तो हीरो बन जाएगा एकदम शेर की तरह। तो उसी तरीके से हमारा ये है बीटी कॉटन, बीटी प्रोटीन जो है वो पहले इनएक्टिव रूप में रहेगा, जैसे इंसेक्ट ने उसको खाया तो वहां पर जो अल्कलाइन पीएच मिलता है पेट के अंदर, अल्कलाइनिटी जो रहती है उसमें वो क्या होगा, पीएच जैसे बढ़ा उसको एक्टिवनेस मिल गई और वो फुर्तीला हो जाता है, और उसके बाद जो है वो अपने आप को मल्टीप्लाई करता है। अब इतनी ज्यादा मल्टीप्लाई करके पेट फूल जाएगा और फट के जो है इंसेक्ट मर जाएगा। तो इस तरीके से जो है नियंत्रण होती है। नेक्स्ट, इस तरह से ट्रांसजेनिक वैरायटी जो टोमेटो की बच्चे, उसमें आपको फ्लेवर सेवर की जो बात कर रहा था, कालजन कंपनी ने बनाई थी। तो यहाँ पर जो हम लोग का एंजाइम, जिस एंजाइम को वो इनहिबिट करता है ना, वो एंजाइम हमारा पॉलीगैलेक्टुरोनेज, ठीक है। तो ये एंजाइम को कर देता है, जो क्या करता है, पेक्टिन को डिग्रेड कर देता है। अब पेक्टिन को जब डिग्रेड कर देगा तो इसके कारण से क्या होता है, ये remain fresh for longer time. जो हमारा ऊपर जो टमाटर है, जैसे कि सिंपल टमाटर यहाँ है, अब उसके ऊपर जो एक लेयर लगा रहेगा तो उसको पेक्टिन को वो डिसॉल्व कर देगा, जिसके कारण से वो ज्यादा समय तक फ्रेश और ताजा रहेगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, फ्लेवर्ड सेवर टोमेटो। और कौन सा एंजाइम के कारण से होता है, तो पॉलीगैलेक्टुरोनेज एंजाइम, ठीक है। इस चीज को ध्यान देना, कौन सा एंजाइम के कारण से हो रहा है पूछा जाएगा। तो ट्रांसजेनिक प्लांट ऑफ टोबैको की अगर बात करोगे बच्चा टोबैको में, तो टोबैको में जो है निमाटोड मेलाइडोगाइन इनकॉग्निटा, ठीक है, वो क्या करता है तो पौधे के जड़ को जो है बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है तंबाकू को, जिसके कारण से यील्ड में बहुत ज्यादा घाटा होता है, मतलब कम होती है, जिसके कारण से हम लोग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर को यूज करके जो है निमेटोड स्पेसिफिक जीन को इंट्रोड्यूस कर देते हैं टोबैको प्लांट में, जिसके कारण से निमेटोड से होने वाली हानि को हम लोग बचा पाते हैं। तो इस तरह से ये कपास में भी होता है। तो बेसिकली जो है कपास में किस तरह से हो रहा है, तंबाकू में किस तरह से हो रहा है, टमाटर में किस तरह से हो रहा है, ये तीनों चीजें हम लोगों ने देखा बच्चों। तो बेसिक आपके जो क्वेश्चंस आएंगे ना वो इन्हीं सबसे आएंगे बच्चों, क्योंकि एग्रीकल्चर का एप्लीकेशन जो है ये आपके एग्जाम में पूछा गया है कि एग्रीकल्चर का application. Transgenic plant was obtained कैसे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से ही बन पाएगा, जिसको हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग भी कहते हैं ना। तो अब पहला जो टॉपिक बना था वो टोबैको बना था विश्व में, और उसके अंदर जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम थे वो किसके अगेंस्ट थे, तो ग्लाइकोफॉस्फेट एंजाइम के अगेंस्ट थे। ग्लाइकोफॉस्फेट जो है आपका क्या है, वीडीसाइड है, हर्बिसाइड है ग्लाइकोफॉस्फेट, ठीक है। तो इसके अगेंस्ट जो है क्या था वहां पे जो है एंजाइम जीन जो है इनकॉर्पोरेट किया गया था पहली बार। जैसे हम लोग बात करते हैं ना, जो बीटी कॉटन बना था वो बॉलवर्म के प्रति प्रतिरोधी था। इसी तरीके से जो कपास में, जो तंबाकू में बना था वो हमारा वीडीसाइड के अगेंस्ट जो है ये बनाया गया था। फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल जो था वो चूहा था, जिसके पास किस चीज के लिए जीन था, फॉर ग्रोथ हार्मोन, यानी कि वृद्धि के लिए था, ठीक है। ग्रोथ हार्मोन मतलब वृद्धि के लिए जो था वो चूहा में वृद्धि के लिए जो है पहला जानवर, ठीक है। पहला जानवर अगर क्वेश्चन पूछेगा, पहला ट्रांसजेनिक एनिमल, तो ट्रांसजेनिक एनिमल में देखोगे तो चूहा हो जाएगा, लेकिन प्लांट में टोबैको और आपका कपास, ठीक। उसके बाद पहला ट्रांसजेनिक पौधा जो इंट्रोड्यूस हुआ था इंडिया में वो 2002 में बीटी कॉटन बनी थी, और इंडियन पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए माइक्रोब्स को जो है इंट्रोड्यूस किया गया है। तो आप जानते होंगे जैसे जो सीवेज ट्रीटमेंट वगैरह होता है तो वहां पर भी बहुत सारे माइक्रोब्स ऐसे, सूक्ष्म जीव ऐसे हैं जो चीजों को सड़ा गला के उसको शुद्ध करने का काम भी करते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग बात करते हैं गंगाजल की बात कर लो सिंपल, तो गंगाजल की प्यूरिटी बहुत दिनों तक बरकरार रहती है क्योंकि वहां पर जो है बैक्टीरियोफाज पाए जाते हैं, वो सब जो बैक्टीरिया को किल कर देती है, तो वहां पे हार्मफुल बैक्टीरिया नहीं रहते, इस वजह से उसकी प्यूरिटी लंबे समय तक क्या होता है, मेंटेन रहता है, ठीक है। इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत है बच्चों, ठीक। उसके बाद डॉक्टर आनंद मोहन चक्रवर्ती जो है इन्होंने पहली बार इंट्रोड्यूस किया किसको, तो प्लाज्मिड को, from different into single cell, जिसकी इसमें तो स्यूडोमोनास पुटिडा में, और इसके कारण से जो है genetically engineered bacterium which produce clean oil, जो हम लोग बात करते हैं ना सुपर बग, तो ऑयल ईटिंग बग जो होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, सुपर बग, और यही जो है पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज्यादा लाभदायक हो जाता है, ठीक है। तो ये व्यक्ति थे डॉक्टर आनंद मोहन चक्रवर्ती, ठीक है। इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना। अब यहाँ पर देखो जो ट्रांसजेनिक प्लांट है, जैसे बीटी कॉटन की बात कर लेते हो, ठीक है, बीटी ठीक है, बीटी कॉटन की अगर बात करोगे बाबू तो बीटी कॉटन क्या होता है, ये पेस्ट रेसिस्टेंस है, ठीक है, हर्बिसाइड टॉलरेंस है और हाई यील्ड होती है। और ये किसके प्रतिरोधी है, तो बॉलवर्म के प्रतिरोधी। फ्लेवर सेवर जो है वो डिले राइपनिंग, यानी कि इसकी जो पकने के समय लेट से होता है और इसकी न्यूट्रिटिव क्वालिटी भी बढ़ी रहती है। गोल्डन राइस विटामिन ए में समृद्ध होता है। इस तरह से पोटैटो में क्या किया गया था, प्रोटीन कंटेंट बढ़ाया गया था। ऐसे आप जानते हो कि आलू जो है भैया वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट का रिच सोर्स है। किसका रिच सोर्स है भैया, कार्बोहाइड्रेट का। लेकिन इसमें अगर प्रोटीन की मात्रा को अगर बढ़ाओगे तो उसी को हम लोग का काम क्या हो जाएगा, वो हमारा हायर प्रोटीन कंटेंट, ये हमारा इसके कारण से होगा बीटी, ठीक, ट्रांसजेनिक। नेक्स्ट कॉर्न और ब्रिंजल में भी इंसेक्ट रेसिस्टेंस दिया गया है। सोयाबीन और मेज में जो हर्बिसाइड रेसिस्टेंस, इसीलिए हम देखते हैं ना अभी मक्के में देखोगे तो आजकल एट्राजिन जो है उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं हो रही, सिमेजिन का यूज करना पड़ रहा है। तो इस तरीके से ये सब कुछ ट्रांसजेनिक प्लांट थे जो हम लोग का एग्रीकल्चर में बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशंस में जो आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है बच्चों। अगला जो है बच्चों क्वेश्चन है आपका plant tissue culture. Plant tissue culture में आपको सिंपल क्या ध्यान देना है कि एक प्लांट की कोई एक ऊतक यानी कि कोई एक टिश्यू रहती छोटी सी, उसके पास कैसी कैपेसिटी रहती है तो to generate into the whole plant, और इसी को क्या कहते हैं, टोटीपोटेंसी। यानी कि अगर कोई एक सेल है बॉडी में जिसके पास ऐसी असीम क्षमता है जिसके कारण से वो एक सेल को अगर हमने कोई एक सूटेबल ग्रोइंग मीडियम दिया, वृद्धि विकास के लिए सूटेबल एनवायरनमेंट दिया, तो वो एक नए पौधे में विकसित कर सकता है। इसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, टोटीपोटेंसी या फिर सेलुलर टोटीपोटेंसी जो कहा जाता है ना, एक सेल अगर पूरी ऑर्गेनिज्म में डेवलप कर सकता है उसी को हम लोग सेलुलर टोटीपोटेंसी कहते हैं। तो टोटीपोटेंसी मतलब क्या हुआ, एक एबिलिटी है किसी भी सेल का जो एक पूरे ऑर्गेनिज्म में डेवलप कर सकता है। उसके बाद बात करेंगे single cell, plant cell without cell wall जो होते हैं वो ये सारी चीजें को जो हम लोग यूज कर सकते हैं generate new plant on tissue culture media given nutrient and plant hormone. ये सब कुछ दोगे तब, ये नहीं कि सर एक सेल को फाड़ के रख दिए थे नीचे वो से नया पौधा बन गया था, ऐसा कतई नहीं होगा। उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन देना होगा, पोषण देना, ग्रोथ हार्मोन्स देने होंगे, तब जाके वो वृद्धि विकास कर पाएगा, ठीक है। तो ये कंट्रोल नियंत्रित अवस्था में होता है। क्या होता है बच्चा, नियंत्रित अवस्था में होता है, नियंत्रित अवस्था में होता है, ठीक है। ये जो आपका चीजें हैं ये नियंत्रित अवस्था में होता है। और आपका जो वातावरण होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, तो कंड्यूसिव होना चाहिए, यानी कि नियंत्रित अवस्था में होता है और उपयुक्त वातावरण में होता है, ठीक है। उपयुक्त वातावरण भी जरूरी है बच्चों, ठीक है, तभी जाके ये चीजें हो पाएगी। उपयुक्त वातावरण, ये दोनों चीजें होगी तभी जाके जो है ये हो पाएगा। प्लांट टिश्यू कल्चर का अलग अलग, जैसे मान लो सीड ले लिए, सीड से नया पौधा बना लिए, सीड कल्चर। एम्ब्रियो मतलब भ्रूण, भ्रूण कल्चर, एम्ब्रियो मतलब क्या होता है, भ्रूण, ठीक है। सीड मतलब क्या होता है, बीज, ठीक है। तो बीज इस तरह से कैलस जो होती है टिश्यू का एक छोटा सा पार्ट, उसको कैलस कहते हैं। ऑर्गन कल्चर, एक ऑर्गन से इंडिविजुअल बनाना। Protoplast culture, anther culture, anther से भी जो है हम लोग बनाते हैं। और ये हमारा एंथर जो होता है वो कैसा होता है, तो हैप्लोइड होता है, यानी कि अगुणित होता है। तो इस चीज को भी आप लोगों को ध्यान देना है बच्चों। और कैसा होता है, अगुणित होते हैं ये, अगुणित होते हैं ये, ठीक। तो इस चीज को आपको बेसिकली समझ लेना है, ठीक। क्लियर हुआ यहाँ तक?
उसके बाद बात करोगे तो प्रोसीडियर क्या क्या है। The plant part जो लेते हैं हम लोग उसको क्या कहते हैं, एक्स प्लांट कहते हैं, ठीक है। The part of the plant used for culturing is known as explant, समझे। और उसके बाद explant are cultured in in vitro nutrient medium, ठीक है। यानी कि जैसे सिंपल हमने यहाँ से ये लिया, अब इसको हमने क्या किया, एक मीडियम में हमने इसको ट्रांसफर किया, यहाँ से क्या हुआ, ये ग्रो हुआ और ग्रो होके क्या हुआ, नया प्लांट में डेवलप हो गया, न्यू प्लांट में। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, पूरा एक हिसाब से समझोगे तो टिश्यू कल्चर कहते हैं। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्स प्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, एक्स प्लांट कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, न्यूट्रिशन मीडियम कहते हैं। सिंपल अगर आपको डायग्राम से समझना होगा तो इस तरह से आप समझ सकते हो। पोषक माध्यम में रखा, अब ये एक्सप्लांट यहाँ जाके ग्रो किया और इस तरह से नया प्लांट में डेवलप किया। और इसी पूरी टेक्निक को हम लोग क्या कहते हैं, टिश्यू कल्चर कहते हैं। अब इसमें मैक्रो न्यूट्रिएंट होना चाहिए, माइक्रो न्यूट्रिएंट होना चाहिए, कार्बन एनर्जी का सोर्स होना चाहिए, विटामिन होना चाहिए, किस में, ये न्यूट्रिएंट मीडियम में। अब माइक्रो न्यूट्रिएंट में क्या क्या होना चाहिए, N, P, K, calcium, sulphur, magnesium, ये सब चीजें होनी चाहिए जिसके कारण से प्रॉपर ग्रोथ हो पाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो सूक्ष्म पोषक तत्व भी चाहिए, सूक्ष्म पोषक तत्व चाहिए। अब सूक्ष्म पोषक तत्व का अगर बात करोगे तो कौन कौन सा चाहिए, तो सूक्ष्म पोषक तत्व, तो सूक्ष्म पोषक तत्वों में जो है बच्चों आयरन, मैंगनीज, जिंक एक्सेट्रा चाहिए होता है, ठीक है। कार्बन और एनर्जी की स्रोत भी चाहिए। अब कार्बन के लिए जो है CHO चाहिए या फिर सुक्रोज, ग्लूकोज, ये सब जो है बर्न होकर एनर्जी देगी। इसके अलावा विटामिन, अमीनो एसिड और अदर ऑर्गेनिक साल्ट्स भी चाहिए जिसके कारण से वृद्धि विकास प्रॉपर तरीके से हो पाए। तो ये सब तो कुछ कंडीशंस थे बच्चों जिसके माध्यम से जो टिश्यू कल्चर हो पाता है। नेक्स्ट अब बात करेंगे बच्चों Biochemistry वाले पोर्शन, ठीक है। Biochemistry में हम लोग को बेसिकली क्या पढ़ना है मेरे बच्चों, कि आप लोगों को यहाँ ध्यान देना होगा कि Biochemistry में हम लोगों को बायोमोलिक्यूल्स के बारे में पढ़ना है। सिंपल सरल सी बात है, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, लिपिड्स, ठीक है, एंजाइम्स, ये सब चीजें आपके syllabus में दिया हुआ है। तो Biochemistry में जो हम लोग सबसे शुरुआत करेंगे पहले बच्चों पीएच एंड बफर से। तो पीएच का मतलब क्या है बच्चों, तो SPL Sorensen ने दिया था। क्या सोरेनसन ने दिया था? SPL Sorensen developed pH scale, developed pH scale, ठीक है। तो पीएच स्केल देने का काम जो है बच्चों SPL Sorensen साहब ने किया था। अब उसके बाद पीएच जो होता है बच्चों क्या होता है, ये आपका 0 से लेकर 14 तक होता है, 7 न्यूट्रल होता है, ठीक है। इधर के तरफ जो है एसिडिक होते हैं और इधर के तरफ क्या होता है, अल्कलाइन होता है, यानी कि बेसिक होता है, यानी कि क्षारीय होता है। यानी कि इधर के तरफ क्या होगा भैया, क्षारीय होगा, और इधर के तरफ क्या होगा भैया, अम्लीय होगा ना। तो अम्लीय और क्षारीय को आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत है बच्चों, ठीक। उसके बाद जो है अगर इधर के तरफ बढ़ोगे तो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगा, मतलब क्या होगा, पीएच जब हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगा यानी कि पीएच क्या होगा, घटेगा। और जब हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन घटेगा यानी कि पीएच क्या होगा भैया, बढ़ेगा। इस चीज को भी आप लोग मूल मंत्र को मान लीजिए, ठीक। तो ये सारी चीजों आपको ध्यान देना होगा। पीएच क्या डिनोट करता है, तो एसिडिटी एंड अल्कलिनिटी दोनों को डिनोट करता है, ठीक है। तो पीएच जो डिनोट करता है वो क्या करता है, denotes acidity as well as alkalinity, यानी कि acidity as well as alkalinity, यानी कि अम्लीयता और क्षारीयता दोनों को ये दर्शाता है, यानी कि अम्लीयता और क्षारीयता क्या होगा, अम्लीयता और क्षारीयता, ठीक है। तो अम्लीयता और क्षारीयता जो है दोनों चीजें आपका यहाँ पे यूज होता है, ठीक। अब बफर मतलब क्या होता है समझो। बफर मतलब होता है एक ऐसा चीज जिसके अंदर अगर आप कुछ भी एसिड मिलाओ, बेस मिलाओ, अपना पीएच को नहीं बदलेगा। यानी कि क्या होगा, buffer has resistance to change in pH, resistance to change in pH, resistance to change in pH। इसीलिए हम लोग बात करते हैं ना कि बफर सॉल्यूशन की बात करते हैं, तो बफर सॉल्यूशन जो है इसी तरह से resistance to change in pH, यानी कि पीएच के बदलाव में जो है यहाँ पे प्रतिरोधी होता है। अब अगर हम बात करें पीएच का, तो पीएच का फॉर्मूला क्या होता है, इसी तरह से माइनस लॉग H plus, ठीक है, OH POH होगा तो माइनस लॉग HOH minus, ठीक है। और H plus and OH minus जो होता है ये किसी भी, जैसे H को हम वाटर को डिसोसिएट करें H plus OH minus बनेगा। जैसे मान लो HCl acid है, ठीक है, HCl को हमने डिसोसिएट किया तो क्या बनेगा, H plus plus Cl minus, NaOH को हमने डिसोसिएट किया क्या बनेगा, Na plus plus OH minus. इस तरीके से जो है चीजें डिसोसिएट हो रही है। तो इन दोनों चीजों को आपको बेसिकली समझना पड़ेगा बच्चों। अब एसिड जो होते हैं ये क्या है, प्रोटोन डोनर है, क्योंकि H plus निकल रहा है और बेस जो आर्हेनियस बेस जो होते हैं वो एसिड है, और A minus जो है वो कंजुगेट बेस होगा इसका। जैसे हम लोग AH मानते बात करते हैं A minus और H plus, तो H plus और Cl minus जो है ना, वो Cl minus हमारा क्या है, कंजुगेट बेस है। जैसे केमिस्ट्री में बेहतर तरीके से आप समझोगे, जैसे ये अगर हम बात करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, कंजुगेट बेस कहलाएगा, ठीक है। इसी तरीके से जब हम लोग NaOH की बात करें तो कंजुगेट एसिड कहलाएगा वो, ठीक है। तो a base is defined as a proton acceptor और acid is defined as a proton donor. तो इस तरीके से आपको समझना होगा। अब यहाँ पे BH plus जो है बच्चों, ये हमारा कंजुगेट एसिड है। जैसे Na plus हो गया ना, तो ये हम लोग इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, कंजुगेट एसिड कह सकते हैं। तो ये समझिए आप लोग, केमिस्ट्री में ये चीजें आप लोग बेहतर तरीके से और समझोगे कि पीएच क्या होता है। अब अगर हम बात करें बफर, तो बफर क्या है, बायोलॉजिकल सिस्टम है जो क्या करता है, maintain the pH। Biological system uses buffers to maintain pH। अब जैसे ऐसा तो नहीं है ना भैया कि हम लोग आज ज्यादा नींबू, मान लो दो नींबू ज्यादा ले लिए, तो ऐसा नहीं कि हमारा पूरा शरीर एसिडिक हो जाएगा, या फिर थोड़ा सा अम्लीय ज्यादा ले लिए तो हमारा पूरे शरीर अम्लीयता हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। हमारा शरीर क्या करता है, पीएच को रेसिस्टेंस करके। तो इस तरीके से हमारा जो लिविंग सिस्टम है ना, कई जगह पे बफर्स यूज किए जाते हैं ताकि पीएच में जो हो रही बदलाव को जो रेसिस्ट किया जा सके, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग कहेंगे buffer is solution that resist the significant change in pH। यही बोला था पीएच में बदलाव को रोकने के लिए, क्या चीज में, तो पीएच में बदलाव को रोकने का वाला, पीएच में बदलाव को रोकने का काम, बदलाव को रोकने का, बदलाव को रोकने वाला। तो पीएच में रोकने वाला जो है बच्चों वो हमारा क्या हो जाएगा, पीएच को रोकने वाला जो हमारा बफर हो जाएगा ना। तो केमिकली जो है buffer is a mixture of weak acid and its conjugate base, यानी कि जो हमारा बफर सॉल्यूशन होता है बच्चों वो क्या होता है आपका वीक एसिड, जो वीक एसिड आप जैसे आप जानते हो, और प्लस आपका उसका कंजुगेट बेस जो होता है, इनका जो मिक्सचर होता है ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, बफर कहते हैं। और बफर का एक खासियत क्या है कि वो अपना पीएच में जो बदलाव होता है उसको वो रेसिस्ट कर सकता है। रेसिस्ट मतलब क्या होता है, रोकना, प्रतिरोधी। जैसे कोई भी पीएच में बदलाव जो है वो नहीं होने देगा, तो इसी चीज को हम लोग बफर कहते हैं। तो बफर में क्या होगा, weak acid and its conjugate base. अब इसमें आपको समझना क्या है बच्चों, अलग अलग एग्जाम्पल, जैसे वीक एसिड में लोग कार्बोनिक एसिड, जितने भी ऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं ना वो सारे के सारे हमारे क्या होते हैं बच्चों, वीक एसिड्स होते हैं। तो उनके साथ उसके कंजुगेट बेस का अगर मिक्सचर बना दोगे तो वो हमारा बफर कहलाएगा। बस इतना ही चीजें आपको समझना है। अब हम लोग बायोमोलिक्यूल की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। तो सबसे पहली बात अगर करोगे तो बेसिक होगा आपका कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट्स जो है क्या है, हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। सिंपल इस तरीके से समझ सकते हो, यानी कि carbohydrates are the most abundant biomolecule on earth. अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पर्याप्त जैविक अणु, ठीक है, ठीक है, ये क्या है, पृथ्वी पर सबसे पर्याप्त जैविक अणु, जैविक अणु जो है बच्चों वो कौन सा होगा, तो जैविक अणु जो है वो कार्बोहाइड्रेट है, ठीक। अब कार्बोहाइड्रेट का ऑक्सीकरण होने के बाद एनर्जी मिलता है, जिसको हम लोग एटीपी कहते हैं, रेस्पिरेशन में होता है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। सिंपल आप पॉलीहाइड्रोक्सी क्या है, अल्डिहाइड्स या कीटोन है। जैसे हम लोग अल्डिहाइड और कीटोन में जैसे देखते हो ना, तुम लोग पढ़ते हो glucose and fructose are functional isomers, glucose and fructose are functional isomers, आप पढ़ते हो कि नहीं, केमिस्ट्री में पढ़ते हो, फ्रुक्टोज एंड फंक्शनल आइसोमर्स, यानी कि ये सब क्या है हमारा आइसोमर्स है, फंक्शनल आइसोमर्स, क्योंकि ये हमारा अल्डिहाइड ग्रुप है और हमारा जो कीटोन ग्रुप है वो हमारा क्या हो जाएगा, फ्रुक्टोज हमारा कीटोन ग्रुप है। तो अल्डिहाइड और कीटोन क्या थे, फंक्शनल ग्रुप थे। इसी तरीके से ये क्या है हमारे पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड और कीटोन्स और substance that yield such compounds on hydrolysis basis पे यील्ड करता है, ठीक है। और carbohydrates have the empirical formula कितना, CH2N, ठीक है। तो यानी कि हमारा क्या हो गया, इंपेरिकल फार्मूला। अब यहाँ पे देखो कार्बन का नंबर जैसे n की मात्रा है ना, n अगर 3 हो जाएगा तो ट्रायोज कहलाएगा, 4 होगा टेट्रोज, 5 होगा पेंटोज, 6 होगा हेक्सोज, 7 होगा हेप्टोज, 9 होगा नैनोज, 8 होगा तो क्या होगा, ऑक्टेज कहलाएगा, ऑक्टोज। अगर 8 होता मान लो यहाँ पे, अगर 8 होता तो क्या कहलाता, ऑक्टेज कहलाता है ना। इसी तरीके से अब यहाँ पे देख लीजिए 3 कार्बन वाले क्या क्या है, ग्लिसरल्डिहाइड, डाइऑक्सी एसीटोन, तो ये सब एग्जाम्पल है। 4 कार्बन वाले में इरिथ्रोज, 5 वाले में राइबोज, इसीलिए तो हम लोग डीऑक्सी राइबोज, राइबोज शुगर जो होते हैं वो 5 कार्बन वाले होते हैं। हेक्सोज में आपका ग्लूकोज हो गया, फ्रुक्टोज हो गया, मैनोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया। सेडो हेप्टुलोज जो है आपका क्या है, ये हेप्टोज 7 कार्बन वाली है, ठीक है। नैनोज में आपका न्यूरामिक एसिड, इसको हम लोग साइलिक एसिड भी कहते हैं। तो इस तरह से ये सब कुछ एग्जाम्पल्स थे बच्चों किसके, कार्बोहाइड्रेट के अलग अलग एग्जाम्पल थे। अब कार्बोहाइड्रेट जो है 3 मेजर क्लास का होता है। एक मोनोसेकेराइड, मोनोसेकेराइड मतलब क्या होगा, एकल संकरण, एकल यूनिट रहेगा, एक मोनोमर यूनिट, जैसे ग्लूकोज C6H12O6, तो ये हमारा C6H12O6 जो है ये हमारा क्या है, ग्लूकोज मोनोमर है, ग्लूकोज का मोनोमर है। तो ग्लूकोज जो है बच्चों एक सिंगल यूनिट है ना ग्लूकोज का, तो इसीलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे, मोनोसेकेराइड। यानी कि मोनोसेकेराइड को क्या कहोगे, सरल शुगर कह सकते हैं, सरल शर्करा कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, सरल शर्करा, ठीक है, इसको हम लोग सरल शर्करा कह सकते हैं, जिसमें क्या होता है, एक सिंगल पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होता है या कीटोन का यूनिट होता है, लेकिन सिंगल यूनिट होगा। मोनो मतलब क्या होता है, सिंगल, तो सिंगल यूनिट हो जाएगा यहाँ पे, सिंगल पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन होगा, तो उसको क्या कहोगे, मोनोसेकेराइड। जैसे कि मोस्ट एबंडेंट मोनोसेकेराइड जो नेचर में है वो है हमारा डी ग्लूकोज। जैसे अब डेक्स्ट्रोरोटेटरी जो levorotatory, D glucose, L glucose, जैसे आप लोग आइसोमर्स पढ़ते हो ना केमिस्ट्री में, तब पढ़ोगे ग्लूकोज का D glucose, dextrorotatory, levorotatory, इस तरह से होता है। तो डी ग्लूकोज जो है बच्चों सबसे ज्यादा अबंडेंट होता है, इसीलिए इसको हम लोग डेक्सट्रोज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, डेक्सट्रोज शुगर, ठीक है। तो ये जो है हमारा सबसे ज्यादा, क्योंकि डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है ना, इस तरह से इसको जो है डेक्सट्रोज कहा गया। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। नेक्स्ट बात करेंगे ओलिगोसैकेराइड। तो ये हमारा 2 से 10 मोनोमर यूनिट यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ओलिगोसैकेराइड में। Consist of short chain of monosaccharide unit और रेजिड्यू। अब शॉर्ट चेन में जो है ओलिगोसैकेराइड में बच्चे कितना होता है, 2 से लेकर जो आपका 15 तक जो है मोनोमर यूनिट हो सकते हैं, 2 से लेकर 15 मोनोमर यूनिट हो सकते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, ओलिगोसैकेराइड। और अगर इसी में एक चीज जैसे the disaccharide की अगर बात करोगे तो डाइसैकेराइड्स में क्या होंगे, 2 मोनोमर यूनिट होंगे, 2 मोनोमर यूनिट, तो उसको क्या कहोगे, डाइसैकेराइड कहोगे भैया। तो 2 मोनोमर यूनिट जहां हुआ तो उसको डाइसैकेराइड, 2 से अधिक हुआ तो उसको ओलिगोसैकेराइड, 2 से 15 तक, और अगर उससे भी ज्यादा हो जाएगा तो भैया पॉलीसैकेराइड, जिसमें स्टार्च हो जाएगा, सेलुलोज हो जाएगा आपका, ठीक है, काइटिन हो जाएगा, तो ये सब हमारे एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो आपका ओलिगोसैकेराइड का एग्जाम्पल क्या क्या है, रेफिनोज, स्टाइकोज, ठीक है। डाइसैकेराइड का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, सुक्रोज, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है। सुक्रोज क्या होता है, ग्लूको, उसका लैक्टोज, ठीक है, माल्टोज, तो ये सब जो है हमारे क्या है तीनों। जैसे कि आप बात करोगे सुक्रोज, तो सुक्रोज ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज से मिलकर बनता है, गैलेक्टोज, लैक्टोज जो है वो ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से मिलकर, माल्टोज है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज से मिलकर, इस तरीके से 2 यूनिट्स होते हैं। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान देना होगा। पॉलीसैकेराइड्स भी जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं स्टोरेज पॉलीसैकेराइड और एक स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड। स्ट्रक्चरल मतलब जो निर्माणात्मक होते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चरल जो होगा वो क्या होगा, निर्माणात्मक, ठीक है, निर्माणात्मक हो जाएगा। और स्टोरेज मतलब क्या होगा, भंडारण का कार्य करेगा, ठीक है। तो भंडारण के लिए जो है बच्चों क्या यूज होता है, स्टार्च या फिर ग्लाइकोजन, ठीक है। ग्लाइकोजन जो होता है ये कहाँ पर, स्टार्च एनिमल में होता है, और जो आपका स्टार्च है भैया ये कहाँ पर होता है, प्लांट में होता है। तो कोई भी अगर ग्लूकोज को अगर भंडारण करता है प्लांट, तो स्टार्च के रूप में, एनिमल जो है ग्लाइकोजन के रूप में, ठीक। अब स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड में आपका सेलुलोज हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से सेलुलोज के अलावा काइटिन वगैरह ये सब भी स्ट्रक्चरल डायग्राम है। और सेलुलोज क्या करता है, मेक सेल वॉल, Make cell wall मतलब कोशिका भित्ति निर्माण का कार्य जो है बच्चों ये करता है। अब यहाँ पे ट्रायोज की बात करोगे तो यहाँ पे सबका रासायनिक सूत्र भी लिखा हुआ है बच्चों, ठीक है। इन सबको एक बार देख लेना, टेट्रोज, पेंटोज, हेक्सोज और आपका हेप्टोज, ठीक है, सबके आपके रासायनिक सूत्र लगे हैं। अल्डिहाइड ग्रुप में क्या होता है, कीटोनिक ग्रुप में क्या होता है, क्योंकि ये दोनों हमारे जैसे देखोगे ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, देखे कीटोनिक ग्रुप में ये है और अल्डिहाइड ग्रुप में ये है। तो यहाँ से क्वेश्चंस कई बन सकते हैं बच्चों, ठीक है। आपको जिस्ट दे दिया गया है एक लेक्चर में, इस जिस्ट को आप जितने बार पढ़ोगे ना उतने नई चीजें ग्रैब करोगे, तो इसलिए इसको 2 से 3 बार आप जरूर से रिवाइज कर लेना। इनुलिन जो है बच्चों ये क्या है, stored in the tuber of the dahlia and artichoke and in the roots of the, it is also found in the inulin भी क्या है, स्टोरेज कार्बोहाइड्रेट है। क्या है, स्टोरेज कार्बोहाइड्रेट, भंडारण के लिए ही होता है। और कहां पर पाया जाता है बच्चों, तो ये आपको पता है कि कहां पर पाया जाता है, तो ये इन सब चीजों में जो है ये पाई जाती है। नेक्स्ट काइटिन जो है ये फंगल सेल वॉल को बनाता है, यानी कि कवक का कोशिका भित्ति, फंगल सेल वॉल यानी कि कवक का कोशिका भित्ति, कवक का कोशिका भित्ति बनाने का काम भी करता है, कवक का कोशिका भित्ति का निर्माण, ठीक है। तो ये भी हमारा कौन करता है बच्चों, काइटिन करता है। नेक्स्ट अगर बात करोगे सेलुलोज, तो सेलुलोज जो है स्ट्रक्चर सेल वॉल को बनाता है, सेल वॉल को बनाने का काम करता है, है ना। तो single most abundant organic compound, single most abundant organic compound जो है बच्चों ये कौन हो जाएगा, तो सेलुलोज हो जाएगा। इसी तरीके से मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन पूछ देगा तो रुबिस्को हो जाएगा एंजाइम में। अब पेक्टिन्स जो होते हैं ये भी हमारा इंटरसेलुलर सब्सटेंस है जो कि टिश्यू में पाया जाता है, कहां पर मेनली, तो गुआवा में, इसीलिए जेली बनाने के लिए हम लोग यूज करते हैं, जेली फॉर्मेशन के लिए ये क्या होता है, सुइटेबल होता है बच्चों, कौन सी, पेक्टिन। तो ये सब कुछ आपके कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड पॉइंट्स थे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इनुलिन क्या है, पेक्टिन क्या है, ठीक है, सेलुलोज क्या है, इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। प्रोटीन जो है बच्चों क्या है, तो एक अमीनो एसिड का लंबा चेन है, जैसे ये एक अमीनो एसिड है, इसको दूसरे अमीनो एसिड से मिलाओगे, फिर इसको तीसरे अमीनो एसिड से मिलाओगे, तो इस तरीके से ये अमीनो एसिड का क्या है, लॉन्ग चेन है। क्या है बच्चा, लॉन्ग चेन है, लंबा चेन है ये अमीनो अम्ल का, ठीक। इस चीज को आपको ध्यान देना होगा। ये क्या करता है, फंक्शन बहुत सारे इसमें फंक्शन को पूरा करता है, जैसे protein are present as enzyme के रूप में प्रेजेंट होता है, जैसे एंजाइम में हम लोग बात करते हैं ना एंजाइम्स। अब एक क्वेश्चन पूछेगा एंजाइम जो होते हैं वो कैसे होते हैं, तो प्रोटीनिशियस नेचर के होते हैं। ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, आपके सीट में भी दिया गया है, ठीक है। प्रोटीन नेचर के होते हैं। अब प्रोटीन नेचर के होते हैं मतलब क्या होंगे, नाइट्रोजन वहां पे उपस्थित होगा, ठीक है। या फिर हार्मोन्स भी हो सकते हैं प्रोटीन, जैसे कि इंसुलिन हो गया हमारा, या टिश्यू फाइबर्स जो है बनाने का काम भी करता है, मतलब प्रोटीन जो है स्ट्रक्चरल काम भी कर रहा है, ठीक है, भंडारण का काम भी कर रहा है, हार्मोन का काम भी कर रहा है, और आपका जो है स्ट्रक्चरल काम भी कर रहा है। इस तरीके से ये सब इसके फंक्शंस हैं। Some of the protein molecules takes part in transportation, जैसे GLUT4 जो है वो क्या करता है, तो परिवहन में भी हेल्प करता है, परिवहन में भी हेल्प करता है प्रोटीन, तो परिवहन में भी हेल्प कर रहा है, ठीक। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंटीबॉडीज कहते हैं। उसके बाद रूबिस्को क्या है, तो most abundant protein present in the biosphere, ठीक है। रूबिस्को जो है क्या है, मोस्ट एबंडेंट प्रोटीन है। और कोलेजन क्या है, तो most abundant protein present in animals. अगर बायोस्फीयर में पूछेगा तो आपका रूबिस्को हो जाएगा, और सिर्फ पशुओं में पूछेगा, ठीक है। कोलेजन जो है ये क्या है, पशुओं का प्रोटीन, पशु का प्रोटीन सबसे ज्यादा, ठीक है। और ये क्या है, तो पृथ्वी पे सबसे ज्यादा, पृथ्वी पर सबसे ज्यादा प्रोटीन, पृथ्वी पर सबसे ज्यादा जो प्रोटीन है वो कौन सा है बच्चों, तो रूबिस्को है, ठीक। और अगर एनिमल में देखोगे तो सबसे ज्यादा कौन सा है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा कोलेजन, ठीक। तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट है प्रोटीन क्या है, हेटेरोपॉलीमर है। हेटेरोपॉलीमर किस चीज की, अमीनो अम्ल की, यही अभी बताया था। और कौन सी बॉन्ड होती है, तो पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड होती है। मान लो अगर दो एमिनो एसिड को जोड़ना हुआ एक पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड, तीन एमिनो एसिड को जोड़ना हुआ तो दो पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड है ना। तो इस तरीके से अगर क्वेश्चन पूछ देता है आपको कि दो अमीनो एसिड को जोड़ने के लिए कितने पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड, एक, तीन को जोड़ने के लिए दो, चार को जोड़ने के लिए तीन। तो इसी तरह से अब अमीनो एसिड्स जो होते हैं बच्चों ये क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, यानी कि अमीनो एसिड जो है वो हमारा क्या है, कार्बनिक पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थ है। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा, ये हमारा कार्बनिक पदार्थ होता है। They are substituted methanes, ठीक है। Alpha carbon has various substituent, they are also called as alpha amino acids. और अल्फा कार्बन में अल्फा अमीनो ग्रुप होता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, हाइड्रोजन और वेरिएबल are group होता है, आर मतलब अल्किल ग्रुप जो होते हैं। अब टोटल जो अमीनो एसिड जो होते हैं 20 अमीनो एसिड जो होते हैं वो प्रोटीन में प्रेजेंट होते हैं। अब ये जो अमीनो एसिड्स होते हैं ना, इनके पास एक ज्विटर आयन भी होता है, ठीक है, which changes according to the pH of the solution. जैसे जैसे पीएच बदलेगा, पीएच के बदलाव से, पीएच के बदलाव से ये भी बदलता है, बदलाव से बदलता है, पीएच के बदलाव से बदलता है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे भैया, ज्विटर आयन कहेंगे, ठीक। क्लियर समझ में आए? तो इन सब चीजों को आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत होगी। अब इसेंशियल अमीनो एसिड मतलब होते हैं आवश्यक, आवश्यक, ठीक है। तो भैया और ये जो है अनावश्यक, अनावश्यक। अब अनावश्यक और आवश्यक में समझिए, आवश्यक मतलब हमारा शरीर जो चीज का निर्माण नहीं करेगा वो चीज हम बाहर से लेंगे। जैसे हमारा देश जो चीज नहीं उत्पादन करता वो हम दूसरे देश से मंगाते हैं, इसी तरीके से तो वो चीज की आवश्यकता होती है हमें। तो इसेंशियल अमीनो एसिड मतलब रिक्वायर्ड थ्रू आउट the diet, ठीक है, यानी कि हमें भोजन में इसकी जरूरत होती है, ठीक। और यहाँ पे 9 अमीनो एसिड आते हैं, जैसे कि वलाइन, ल्यूसिन, ठीक है, आइसोल्यूसिन, फिनाइल एलानिन, ये सब सबका एग्जाम्पल याद करना बच्चों। 9 के नेम पता होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन पूछते हैं इनमें से कौन सा नॉन इसेंशियल है, कौन सा इसेंशियल है, तो इस तरह से आप लोगों को याद करने की जरूरत होगी बच्चों। नेक्स्ट बात करेंगे अब नॉन इसेंशियल यानी कि अनावश्यक। अब अनावश्यक की बात करोगे भैया तो अनावश्यक का काम क्या है कि हमारा शरीर में खुद बनता है, यानी कि हमें भोजन में इसकी जरूरत नहीं पड़ती है, जिसका एग्जांपल है asparagine, cysteine, glutamine, glutamic acid, serine, proline और टायरोसिन, आर्जिनिन, एलानिन, ग्लाइसिन। तो ये सब हमारे शरीर में नहीं बनता है। और amino acid can be basic भी हो सकता है, एसिडिक भी हो सकता है और न्यूट्रल भी हो सकता है। अब एसिडिक का एग्जाम्पल, बेसिक का एग्जाम्पल में लाइसिन, एसिडिक में ग्लूटामिक एसिड और न्यूट्रल में वैलिन। तो हमारा कभी क्वेश्चन पूछे कि कौन सा हमारा न्यूट्रल अमीनो एसिड है तो वैलिन है, कौन सा हमारा एसिडिक अमीनो एसिड है तो ग्लूटामिक एसिड है, कौन सा हमारा बेसिक अमीनो एसिड है तो लाइसिन है। ट्रिप्टोफैन, ट्राइसिन और फिनाइलएलानिन जो है ये सब हमारे एरोमेटिक साइड चेन भी होते हैं इन सब में, ठीक। उसके बाद बात करोगे प्राइमरी स्ट्रक्चर मतलब प्राथमिक संरचना। प्राथमिक संरचना की अगर बात करोगे तो ये लॉन्ग चेन है अमीनो एसिड का, ठीक है, जहां पे C और N के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बने रहते हैं। अब सेकेंडरी स्ट्रक्चर जो होता है ना उसकी हेलिकल स्ट्रक्चर होती है। ये हमारा सीधा था प्राइमरी, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, हेलिकल स्ट्रक्चर रहेगा। टर्शियरी में स्ट्रक्चर क्या होता है, हाईली फोल्डेड रहता है, बहुत ज्यादा पेचीदा रहेगा। अब 3 डिग्री पे पहुंच चुका है तो ऐसे ही पेचीदा रहेगा भैया, तो ये बहुत ज्यादा क्या होता है, पेचीदा रहता है बच्चों। तो इस चीज को आपको बेसिकली जो है समझ लेना होगा। प्रोटीन चेन्स अब जो है वुडन बॉल की तरह, जैसे जो मैंने अभी बताया था आप लोगों को कि गोला जैसे मम्मी जब ऊन को इस तरह से गोलती उसी तरीके से सिंपल रहता है, ठीक है। अब क्वाटरनरी स्ट्रक्चर जो होगा वो बहुत ज्यादा और हो जाएगा एडवांस, ठीक है। तो यहाँ पर स्फेरिकल सब यूनिट्स जो है बने रहते हैं, तो यहाँ पर आपको इन चीजों को ध्यान देना होगा। नेक्स्ट अब हम लोग बात करेंगे लिपिड्स के बारे में बच्चों। लिपिड्स मतलब क्या होता है, वसा संपन्न, सिंपल समझो fat, oil, waxes, steroids, cholesterol सब जो है बच्चों लिपिड है, ठीक। और लिपिड जो हमारा metabolic energy, high energy yielding compounds है, क्या है, ऊर्जा, अधिक ऊर्जा देने वाले यौगिक, ठीक है, अधिक ऊर्जा देने वाले, अधिक ऊर्जा देने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे ठीक है, अधिक ऊर्जा का स्रोत भी है बच्चों, इस चीज को ध्यान देना है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे fatty acids are carboxylic acid compound, जहाँ पे लॉन्ग चेन are group रहता है। Are group मतलब अल्काइल ग्रुप, ठीक है। और तो अल्काइल ग्रुप जो होती है उसमें एक कार्बन रहता है तो मिथाइल कहोगे, और 1 से 19 कार्बन तक हो सकता है, ठीक है। और वो सैचुरेटेड भी हो सकते हैं। सैचुरेटेड मतलब संतृप्त, सैचुरेटेड मतलब संतृप्त, और अनसैचुरेटेड मतलब क्या होता है, असंतृप्त। तो अगर कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड हो जाएगा वो असंतृप्त होगा, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा सैचुरेटेड होगा। अब पाल्मिटिक एसिड जो है ना उसके पास कितना कार्बन ग्रुप है, तो 15। आर्किडोनिक एसिड जो है उसमें 19 है। तो इस तरह से 1 से लेकर 19 तक जो है वहां पे कार्बन ग्रुप रहते हैं। Essential fatty acid are not formed in the body, यानी कि हमारे बॉडी में नहीं बनते हैं, इसलिए हमें बाहर से चाहिए होता है। और नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड जो होते हैं वो हमारे बॉडी में बनते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को सिंपल इसी तरीके से समझना है। इसेंशियल मतलब हमारा शरीर बनाता नहीं है, इसलिए बाहर से लेना पड़ता है, और नॉन इसेंशियल मतलब हमारा शरीर खुद बनाता है, इसलिए बाहर से लेने की जरूरत नहीं पड़ती है बच्चों, ठीक है। इन सब चीजों को आपको बेसिकली जो है समझ लेना है।
ठीक है, क्लियर है, यहां तक समझ में आ गई चीजों को, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट जो है आप सभी के सामने क्या है, मोनोग्लिसराइड्स, डाइग्लिसराइड, ट्राइग्लिसराइड्स, ये सब क्या है, एस्टर्स है फैटी एसिड का विथ ग्लिसरॉल, ठीक है। तो इन सब के बारे में आप लोगों को ध्यान देने की जरूरत नहीं है। Oils have low melting point and remain in liquid in winters too. तेल की जो मेल्टिंग पॉइंट होती है वो बहुत लो होती है, इसलिए देखोगे ना ठंडियों में क्या होता है, वो लिक्विड के फॉर्म में ही रहता है तेल, कभी जमता नहीं, लेकिन घी वगैरह जो है जम जाते हैं। अब कॉम्प्लेक्स लिपिड जो होती है वो बहुत ज्यादा फैटी एसिड और अल्कोहल वगैरह उसमें लिंक रहेंगे, जिसका एग्जांपल है आपका phospholipid are present in the membrane, जिसका एग्जांपल लेसिथिन। तो लेसिथिन हमारा क्या है, कॉम्प्लेक्स लिपिड का एग्जांपल है। तो कॉम्प्लेक्स मतलब जटिल जो लिपिड होते हैं उसका एग्जांपल आपका क्या हो जाएगा, लेसिथिन। अब स्टेरॉइड्स जो होते हैं ये भी हमारे एक हार्मोन्स है। जैसे स्टेरॉइड हार्मोन में क्या होते हैं, जो सेक्स हार्मोन्स होते हैं, टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन, ठीक है, ये सब जो होते हैं बच्चों हमारे क्या होते हैं, ये सब हमारे स्टेरॉइड्स होते हैं। यानी कि स्टेरॉइड्स मतलब क्या होते हैं, सेक्स हार्मोन्स वगैरह भी जो हमारे ये स्टेरॉइड्स ही नेचर के होते हैं। ये भी क्वेश्चन आपके बायोलॉजी में पूछ सकता है, एजी में तो नहीं पूछेगा लेकिन पूछ सकता है बायोलॉजी में, ठीक। अब कोलेस्टेरॉल जो है वो मेन स्टेरॉइड है और प्रीकर्सर ऑफ मेनी, प्रीकर्सर मतलब क्या होता है, जिस चीज को स्टिमुलेट करने का, जैसे सूचक, प्रीकर्सर का मतलब सूचक, जैसे मोबाइल में जो कर्सर यूज करते हो लैपटॉप चलाते समय, तो कर्सर क्या करता है, दिखाता है कहाँ कहाँ दिखाता है कि ये यहाँ पर है, ये पॉइंट यहाँ पर, पॉइंट आउट करने का काम करता है। इसी तरीके से एज अ प्रीकर्सर हम लोग यूज करते हैं किसको, कोलेस्टेरॉल को यूज करते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली समझना है बच्चों। नेक्स्ट अब बात करोगे एंजाइम्स के बारे में। बेसिक एक एक दो दो चार पॉइंट बस आपको ध्यान देना। एंजाइम्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, प्रोटीनिशियस नेचर के होते हैं, इस पॉइंट को ध्यान देना। मुख्य रूप से नाइट्रोजन से बने रहते हैं, है ना। अब एंजाइम जो होता है, जैसे टेम्परेचर अबव 40 डिग्री हो जाता है तो एंजाइम गेट्स डैमेज, यानी कि 40 डिग्री से ऊपर में एंजाइम काम नहीं कर पाता है, एंजाइम कार्य नहीं कर पाता है, नहीं कर पाता है। और अगर नहीं कर पाता है तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चे, इसको कहते हैं डीनेचुरेशन ऑफ एंजाइम। और इसीलिए हम लोगों को सुइटेबल टेम्परेचर की आवश्यकता होती है किसी भी रासायनिक अभिक्रिया, इसीलिए तो हाई टेम्परेचर पे अगर रहने वाला ऑर्गेनिज्म है और उसको लो टेम्परेचर पे रख दोगे तो उथल पुथल हो जाएगा। अगर कोई लो टेम्परेचर पे रहने वाला अचानक से उसको हाई टेम्परेचर पर ले आओ, उथल पुथल हो जाएगा वहां पे सिस्टम, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर की एंजाइम्स जो है वो कार्य नहीं कर पाएगा। अब 6 मेजर एंजाइम्स के क्लास होते हैं, डिहाइड्रोजिनेज, ट्रांसफरेज। अब नाम से ही ट्रांसफरेज है तो ये ट्रांसफर करेगा वन ग्रुप से अदर ग्रुप पे। डिहाइड्रोजिनेज है तो ये क्या करेगा, ऑक्सीडो रिडक्टेज, ऑक्सीडेशन भी करेगा और रिडक्शन भी करेगा, यानी कि इसको हम लोग रेडॉक्स का काम करेगा। क्या करेगा, रेडॉक्स का काम करेगा, ऑक्सीकरण और जो है आपका रिडक्शन दोनों काम करेगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों करेगा, ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों करेगा, दोनों होगा, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चे, डिहाइड्रोजिनेज कहते हैं, ठीक। इसी तरीके से हाइड्रोलेज, हाइड्रोलेज जो है हाइड्रोलाइसिस करेगा, यानी कि तोड़ने का काम। लाइएज जो है removal of group by other by hydrolysis, hydrolysis के अलावा अदर अगर मेथड है जिसके कारण से रिमूव हो रहा है किसी चीज को, उसको लाइगेज का होगा। आइसोमरेज मतलब जो आइसोमर्स बनाते हैं, जैसे हम लोग ग्लूकोज फ्रुक्टोज की बात कर रहे थे, ठीक है। लाइगेज मतलब जोड़ना, जोड़ने का काम करेगा, जोड़ने का काम, जोड़ने का काम करने के लिए लाइगेज, ठीक है। अलग अलग तोड़ने का काम करने के लिए हाइड्रोलेज और लाइएज, और आइसोमरेज जो होते हैं वो आइसोमर्स बनाने के लिए यूज होते हैं, ठीक। अब बात करोगे बच्चे कोफैक्टर्स के बारे में, तो कोफैक्टर्स क्या है, तो non protein part of enzyme है। जैसे मैंने आपको बताया कि एंजाइम जो होते हैं वो कैसे होते हैं, प्रोटीनिशियस नेचर के होते हैं, यानी कि वहां पर नाइट्रोजन भी होता है और वो हमारे जो होते हैं वो प्रोटीनिशियस जैसे काम भी करते हैं बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी, ठीक, क्लियर। अब यहाँ पर तीन पार्ट होते हैं, एक हमारा प्रोस्थेटिक ग्रुप होगा, कोएंजाइम होगा और मेटल आयन होंगे। अब मेटल आयन जो है वो एक्चुअल में काम करता है as a cofactor. Organic compound तो बस एसोसिएट होते हैं छोटे अवधि के लिए, ठीक है। कोएंजाइम जो होते हैं छोटे अवधि के लिए एसोसिएटेड होता है, छोटे अवधि के लिए होता है, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत होगी। प्रोस्थेटिक ग्रुप जो होती है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, ये सब भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन ये हमारा जो है इनऑर्गेनिक पार्ट है जो कि अटैच रहता है, और एक्चुअल में कोफैक्टर का काम जो होता है वो मेटल आयन का ही रहता है, ठीक। और हेम जो है वो हमारा प्रोस्थेटिक ग्रुप है जो कि आपका पेरोक्सीडेज और कैटालाइज एंजाइम के साथ अटैच रहता है। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। नेक्स्ट अब बात करेंगे बच्चों विटामिन्स की। विटामिन्स क्या होते हैं, बहुत कम मात्रा में चाहिए होता है हमें, इसलिए हम लोगों के डाइट में जब हम बात करते हैं विटामिन बी, विटामिन सी, इस तरह के जो विटामिन होते हैं वो हमें रेगुलर अपने भोजन में लेने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि विटामिन are क्या बहुत कम मात्रा में चाहिए और डेली चाहिए होती है बच्चों, इस चीज को ध्यान देना। तो vitamin are natural and essential nutrient that required in small amount, मतलब कम मात्रा में चाहिए, कम मात्रा में चाहिए। और ये क्या करता है, तो जैविक क्रियाओं को रेगुलेट करता है, जैविक क्रिया को नियंत्रण करता है बॉडी में, ठीक है, नियंत्रण करता है। तो इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, इसको कहते हैं विटामिन्स। अब विटामिन्स जो होते हैं बच्चों दो तरह के, water soluble, fat soluble. Fat soluble में ए, डी, ई और के जो होते हैं ये वसा में घुलनशील होते हैं। कैसे होते हैं भैया, वसा में घुलनशील होते हैं। तो ये सारे के सारे जो विटामिन्स होते हैं वो वसा में घुलनशील होते हैं। अब जल में घुलनशील वाले जो है बच्चों वो बी एंड सी होगा। ये क्या होगा, जल में घुलनशील, ठीक है। इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। ये कोई कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा विटामिन हमारा जल में घुलनशील होता है और कौन सा विटामिन जो हमारा वसा में घुलनशील। अब ये जो है 13 डिफरेंट टाइप्स ऑफ विटामिन होते हैं और इसको देने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था फंक बच्चों, ठीक है। क्या नाम था उनका, फंक। यहाँ पे कसीमीर फंक जो है इन्होंने दिया था, ठीक है। तो क्वेश्चन ये टर्म किसने दिया था, तो टर्म देने वाले व्यक्ति जो थे बच्चों वो फंक साहब थे। ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक, क्लियर। अगला हम लोग बात करेंगे अब विटामिन के बाद जो है best source of fat soluble vitamin क्या क्या हो सकता है, vitamin A, B, D, E और के। तो ए डी ई के लिए, ए के लिए आलू, कैरोट, पंपकिन, ये सब हमारे सोर्स हैं। क्वेश्चन पूछ देता है कि किसमें सबसे ज्यादा, तो मैंगो और पपैया में, ये सब आपको हॉर्टिकल्चर में बताया हूँ। विटामिन डी जो है कहाँ पर पाया जाता है, दूध में और आपके डेयरी प्रोडक्ट्स में। विटामिन डी जो है धूप में भी बैठने से पाया जाता है, सनलाइट से भी। यहाँ पर जो है एग्जाम ब्रैकेट में सनलाइट भी आप लोग अपने समझने के लिए सूर्य की किरण से भी मिलता है। विटामिन के जो है वो हमारा ग्रीन लीफी वेजिटेबल से मिलता है, लेकिन ग्रीन लीफी वेजिटेबल जो होते हैं उनमें फॉलिक एसिड भी पाया जाता है, ये भी आपको बताया हूं मैं, ठीक है, फॉलिक एसिड पाया जाता है, टर्मिन, ये सब चीज। विटामिन सी जो होती है बच्चों वो सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है, यानी कि नींबू वर्गीय फल। विटामिन B1 को थाइमिन कहते हैं, B2 को राइबोफ्लेविन, B3 को नियासिन, B5 को पेंटोथेनिक एसिड, B6 को पायरिडॉक्सिन, B7 को बायोटिन, B9 को फॉलिक एसिड, B12 को जो है बच्चों हम लोग कोबालामाइन कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? कोबालामाइन कहते हैं, ठीक है। और इन सब के स्रोत जो है यहाँ पे दिया हुआ है, इस चीज को ध्यान देना। यहाँ से आपको कमी समझ में आएगा। विटामिन ए से क्या हो रहा है, नाइट ब्लाइंडनेस, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, रतौंधी कहते हैं बच्चों, क्या कहते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन बी के कमी से, ए के कमी से हो रहा है, ठीक। अब बी के कमी से, B1 के कमी से बेरी बेरी, सी से स्कर्वी, डी से रिकेट्स, ई कैल्शियम के कमी से जो हमारा टूथ के और हड्डियों में प्रॉब्लम, आयोडीन की कमी से गोइटर, गला गांठ जिसको कहते हैं, गला गांठ इसको कहते हैं, ठीक है, तो गला गांठ जो है ये हो जाएगा। आयरन की कमी से एनीमिया हो जाता है। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ देगा बच्चों कि विटामिन ई के कमी से क्या होता है, तो स्टेरिलिटी यानी कि नपुंसकता होती है। नपुंसकता क्या होता है, नपुंसकता। इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ देगा ई के के कमी से क्या होता है, तो एनीमिया ही होता है बच्चों, ठीक है, एनीमिया होता है। के के कमी से भी बच्चों एनीमिया होता है, क्योंकि ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर जो है वहां पे कम हो जाता है। अब हम लोग बात करेंगे बच्चों नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन था उसके बारे में, जिसे हम लोग क्या कह रहे थे बच्चों, microbiology कह रहे थे, ठीक है। अब बच्चों बात अगर करोगे microbiology की, सिंपल ध्यान से देखो, microbiology की अगर बात करो तो microbiology में सूक्ष्म जीवों की अध्ययन करते हैं। Branch of biology that deals with microscopic organism, यानी कि सूक्ष्म जीवों की अध्ययन करते हैं। क्या करते हैं बच्चा, सूक्ष्म जीवों की अध्ययन करते हैं। क्या करते हैं, सूक्ष्म जीवों की अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं भैया, इस अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं, सिंपल microbiology कहते हैं। फादर ऑफ microbiology कौन है, तो लीवेनहुक साहब को हम लोग फादर ऑफ microbiology कहते हैं। और क्यों कहते हैं, इन्होंने discover of microscope, discovery of microscope भी है, और उसके साथ साथ जो है बच्चों इन्होंने बैक्टीरिया और प्रोटिस्टा का भी खोज किया था। The concept of microbiology began with the discovery of microscope, और देने वाले व्यक्ति कौन थे, एंटोन वॉन लीवेनहुक, इसलिए उनको कहा गया। He discovered both protista and bacteria, यानी कि जीवाणु और प्रोटिस्टा देने का। अब देखो यहाँ पर एक माइक्रोबियल सेल का जो है पूरी स्ट्रक्चर बनाया गया है। यहाँ पर देखोगे आप तो प्लाज्मिड भी दिखेगा, न्यूक्लियोइड दिखेगा, यहाँ पे केंद्रक विकसित नहीं रहती है ना, इस वजह से ये फ्लैजेला जो है लोकोमोशन में हेल्प करेगा, साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य, कैप्सूल, सेल वॉल कोशिका भित्ति, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो है बैक्टीरिया का सेल यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे अगर बात करोगे सबसे पहले अलगी की बात करते हैं। अलगी मतलब क्या होता है भैया, शैवाल की अगर बात करोगे तो शैवाल हमारा क्या होता है, उसके पास जड़, पत्ते, तना इस तरह से कुछ भी विभाजित नहीं होती है, ठीक है। और ये एल्गी जो है वो लैटिन शब्द से आया है एल्गा, जिसका मतलब क्या होता है, सीवीड, ठीक है। तो मतलब समुद्री जो आपका ये शैवाल जो है समुद्री वीड, इसीलिए इसको कहते हैं सीवीड, ठीक। तो इसको हम लोग सीवीड कहते हैं। अब एल्गी जो होते हैं वो फोटोसिंथेटिक है, यानी कि क्या है बच्चों, प्रकाश संश्लेषी है। क्या है, प्रकाश संश्लेषी है, प्रकाश संश्लेषी है ये बच्चों, ठीक। इस चीज को ध्यान देना। एल्गी क्या ना इधर भी एक कोशिकीय या बहुकोशीय, एक कोशीय या बहुकोशीय हो सकता है, एक कोशीय हो सकता है या बहुकोशीय हो सकता है, ठीक है। इसमें जो है दोनों ही चीजें आपके देखने को मिलेगा। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक कोशीय होगा या बहुकोशीय, दोनों हो सकते हैं। इसके पास जो है वेल डिफाइंड बॉडी नहीं होती है। एक जैसे एक होता है थुलथुला सा, जैसे मान लो एक सुमो देखे वो इस तरह से बैठा रहेगा, उसका ना गला पता चलता है ना हाथ पैर, इस तरह से पूरा थुलथुला सा। तो इस तरीके से यहाँ पर भी ये रहेगा। इसमें जो है जड़ वगैरह, तना और पत्ते जो विभक्त नहीं रहते अलग अलग, ठीक। उसके बाद algae are found in somewhere, जहाँ पे एडेक्वेट नमी वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। कहाँ होता है, शैवाल जो होते हैं बच्चों वो नमी वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, नमी वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, क्षेत्र में पाया जाता है। तो इस चीज को आपको ध्यान देना होगा, ठीक, क्लियर है। इस चीज को आपको नोट कर लीजिएगा सभी लोग फटाफट, ठीक ना। नेक्स्ट अगर रिप्रोडक्शन इन अलगी मतलब प्रजनन जो होता है, प्रजनन शैवाल में जो होता है, प्रजनन शैवाल में जो होता है वो कैसे होता है, तो अलैंगिक भी होता है, अलैंगिक, और दूसरा क्या होता है बच्चों, लैंगिक भी होता है, लैंगिक भी होता है, लैंगिक भी होता है, ठीक है। तो अलैंगिक जो होगा वो कैसे होगा, तो स्पोर फॉर्मेशन से होगा, ठीक है। और लैंगिक कैसे होगा, तो बच्चों दो अलग अलग पॉजिटिव फ्रेगमेंट नेगेटिव फ्रेगमेंट बनेंगे, दोनों के बीच में समलयन होगा, ठीक है। अब एल्गी जो होते हैं वो स्वतंत्र जीवी होते हैं, ठीक है। फ्री लिविंग मतलब क्या होता है, स्वतंत्र जीवी। क्या होते हैं, स्वतंत्र जीवी, यानी कि किसी पर आश्रित नहीं होते, क्योंकि भोजन अपना खुद बना ले रहा है भैया, क्यों आश्रित होगा। अब रेड एल्गी जो होते हैं लाल शैवाल, इसको क्या कहते हो, लाल शैवाल कहते हो। तो लाल शैवाल जो होते हैं बच्चों वो ज्यादातर समुद्री एरिया में इसको रोडोफाइटा कहते हैं, और ज्यादातर जो है ये समुद्री और फ्रेश वाटर में भी पाया जाता है। नेक्स्ट अगर बात करोगे यहाँ पे पिगमेंट क्या क्या होते हैं, तो रंग द्रव्य, रंग द्रव्य कौन कौन सा प्रेजेंट होता है, तो रंग द्रव्य आपका क्या क्या, फाइकोसाइनिन और आपका जो है फाइकोइरिथ्रिन, ये दोनों रंग द्रव्य होते हैं जिनके कारण से रेड कलर आता है, ठीक। उसके बाद जो है बच्चों अदर पिगमेंट जो होते हैं वो ग्रीन कलरेशन के लिए, जैसे क्लोरोफिल ए भी प्रेजेंट होता है वहां पे, इसीलिए क्लोरोफिल ए को हम लोग क्या कहते हैं, यूनिवर्सल पिगमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, यूनिवर्सल पिगमेंट कहते हैं, क्योंकि ये जो हमारा हायर ऑर्गेनिज्म में भी होता है और लोअर ऑर्गेनिज्म में भी होता है। However they lack chlorophyll B और बीटा कैरोटीन, क्योंकि क्लोरोफिल बी जो होते हैं वो सिर्फ ओनली इन हायर ऑर्गेनिज्म पाया जाता है, only in higher plants, higher plants जो होते हैं उनमें ही बस पाया जाता है, इसीलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, रेड एल्गी। उसके बाद बात करोगे हम लोग ग्रीन एल्गी के बारे में, हरी शैवाल, ठीक है। हरी शैवाल की अगर बात किया जाए बच्चों, तो हरी शैवाल में आपको क्या चीजें जानना जरूरी होगा कि ये लार्ज होते हैं, बड़ा सा, ठीक, और यहाँ पर जो है क्लोरोफिल होता है, इसीलिए जो है ये हमारा फोटोसिंथेसिस कर पाता है, ठीक। हरी है तो फोटोसिंथेसिस कर पाएगा, और इसका सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है, ठीक है। सिम्बायोटिक मतलब होता है सहजीवी, क्या होता है? सहजीवी, सहजीवी होते हैं। ये सहजीवी मतलब दोनों को फायदा होगा, ठीक। अब ये यूनिसेलुलर होते हैं, एक कोशिका बहुकोशिका, ये सब चीजें हैं ना, क्लोनिंग के रूप में रहते हैं। अब इसे एग्जांपल क्या क्या होगा? स्पाइरोगायरा, उलोथ्रिक्स, वॉल्वॉक्स, ठीक। और लेमिनेरियन और मैनिटोल जो होते हैं ना, वो भंडारण खाद्य पदार्थ, भंडारित खाद्य पदार्थ, भंडारित खाद्य पदार्थ जो होगा बच्चों वो क्या होगा आपका, तो ये चीजें हो जाएगी। नेक्स्ट अगला बात करोगे ब्लू ग्रीन अलगी, यानी कि इसको हम लोग क्या कहते हैं? नील हरित शैवाल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? नील हरित शैवाल। तो नील हरित शैवाल जो होते हैं ना वो एक्चुअल में शैवाल है नहीं, वो क्या है? बैक्टीरिया है बच्चों, ठीक है। तो इस is also called as cyanobacteria. और ये जो होते हैं एक्वेटिक एनवायरनमेंट में रहते हैं, यानी कि नमी वाले एनवायरनमेंट में, ठीक। और इस जो है प्रकाश संश्लेषी भी होते हैं, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया कर पाते हैं। तो ब्लू ग्रीन एल्गी को पहले हम लोग एल्गी बोलते थे, लेकिन ये सब क्या करते हैं तो नाइट्रोजन फिक्सेशन का भी काम करते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करते हैं, जिसमें एग्जाम्पल में आपको नॉस्टॉक और एनावेना दिया हुआ है, ठीक। तो ये दोनों हमारे यूज करते हैं। Algae are known to fix about 50% carbon dioxide. जो आपका पूरा जो टोटल जो बात करते हैं तो उसमें 50% जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना बच्चों, उसको स्थिरीकरण यानी फिक्स करने का काम जो हमारा शैवाल करता है, ठीक। इस क्योंकि फोटोसिंथेटिक भी है तो खाना बना सकता है, इस वजह से ये कर पा रहा है, ठीक है। तो इस चीज को आपको बेसिकली जो है यहाँ पे समझना जरूरी होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे बच्चों कवक के बारे में, यानी कि फंगस के बारे में, तो अगर फंगस के बारे में देखोगे तो इसको हम लोग बच्चों क्या कहते हैं? कवक कहते हैं। ये कैसा होता है? तो कॉस्मोपॉलिटन एंड फाउंड एवरीवेयर, मतलब हर जगह, सर्वव्यापी हर जगह, लेकिन ये हेटेरोट्रॉफिक होता है, यानी कि परपोषी होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? ये परपोषी होते हैं, यानी कि अपना भोजन खुद नहीं बना सकते, क्योंकि ये हमारा नॉन ग्रीन होते हैं, हरा नहीं होता है ये, ठीक। तो इसीलिए एब्जॉर्प्शन यानी कि अवशोषण से ये अपना पोषण क्या करता है, लेता है अवशोषण से, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना है। अब सेल वॉल जो होते हैं, इसका कोशिका भित्ति जो होता है, कोशिका भित्ति ये मुख्य रूप से किस चीज से बना रहता है भैया? कोशिका भित्ति जो है वो काइटिन से बना रहता है या फिर फंगल सेलुलोज से। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है? सेप्रोफाइटिक है, पैरासाइटिक मतलब परजीवी, ठीक है, परजीवी, ठीक है। और इसको हम लोग मृत जीवी, मृत पोषी कहते हैं इसको। सेप्रोफाइटिक मतलब होता है मृत पोषी, जो मरे हुए चीज रहते हैं उनसे अपना जीवन लेगा। सिम्बायोटिक मतलब सहजीवी, ठीक है, यानी कि दोनों पे एक दूसरे पे डिपेंड होकर, तो इस तरीके से जो अपना फूड रिजर्व, और इसका जो फूड रिजर्व जो होता है ना उसको ग्लाइकोजन कहते हैं, ठीक। अब यहाँ पर जो है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मतलब फ्रेगमेंटेशन मतलब खंडन विधि जो होती है इस माध्यम से, या फिर इसको हम लोग बडिंग, ठीक है, जिसको हम लोग मुकुलन कहते हैं, क्या कहते हैं? मुकुलन कहते हैं, ठीक है, या फिर फिजन जिसमें विभाजन होता है, ठीक है। इस तरीके से हम लोग इसमें यहाँ पे जनन हो सकता है, ठीक है। इसको कायिक जनन का विधि, कायिक जनन जो होते हैं वो इस सब तरीके से जो है बच्चों हो सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करोगे अलैंगिक जनन की, अलैंगिक जनन की अगर बात करोगे तो अलैंगिक जनन जो होता है वो स्पोर फॉर्मेशन के बाद होता है, यानी कि स्पोर बीजाणु निर्माण से होता है, बीजाणु निर्माण से, ठीक है, बीजाणु निर्माण से जो हमारा ये होता है। अब असेक्सुअल, अब सेक्सुअल कहोगे तो कौन कौन से होते हैं असेक्सुअल स्पोर्स का नाम देख लीजिए यहाँ पे, कोनिडिया, जू स्पोर, स्पोरेंजियो स्पोर, ये सब हमारे क्या है, असेक्सुअल स्पोर्स है। कैसे है? असेक्सुअल स्पोर्स है। कभी क्वेश्चन पूछ दिया इनमें से कौन सा हमारा सेक्सुअल स्पोर्स होता है, तो सेक्सुअल स्पोर जो होता है बच्चों वो हमारा जाइगोस्पोर या फिर ऊस्पोर्स जो होते हैं वो हमारे जाइगोस्पोर्स, ठीक है। ये हमारा जो होता है वही ये होता है हमारा सेक्सुअल स्पोर्स। और असेक्सुअल स्पोर्स कौन कौन से होते हैं ये चीजें आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट, अब लैंगिक जनन जो होगी वो हमारा ऊस्पोर, एस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर से बनता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, दो अलग अलग फ्रेगमेंट्स होते हैं, दोनों जुड़ के इस तरह से जो होता है। अब इसके अलग अलग टाइप्स होते हैं, बेसिडियोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज में प्लाज्मोगैमी is not immediate, ये सब चीजें जरूरी नहीं है, इस सब चीज पॉइंट को नहीं देखना है। Fungal are divide into 4 major class में इसको डिवाइड किया गया है, और चार क्लास क्या है, फाइकोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, ठीक है। अब इन सब में जो है बच्चों आपको बेसिकली ना इनका एग्जाम्पल याद रखना, इन सब के जो है एग्जाम्पल। अब ड्यूटेरोमाइसिटीज में क्या आता है, ये सब आपके एग्जाम्पल है। आपका जो बेसिडियोमाइसिटीज होता है उसमें एगेरिकस, उस्टिलागो, पक्सिनिया, ठीक है, एस्पेरेजस, इससे सब जो हमारे पेनिसिलियम, एस्पेरेगिलस, ठीक है, न्यूरोस्पोरा, क्लेविसेप्स, ये सब हमारे क्या है, एस्कोमाइसिटीज के हैं। फाइकोमाइसिटीज का एग्जांपल क्या होगा हमारा ये। अब सिनोसाइटिक हाइफी, ये इंपॉर्टेंट है, सिनोसाइटिक हाइफी जो है वो किसका कैरेक्टरिस्टिक है, फाइकोमाइसिटीज का कैरेक्टरिस्टिक है, तो इस चीज को ध्यान देना, ठीक है। कोनिडिया का फॉर्मेशन कहाँ पर हो रहा है, तो आपका ये ड्यूटेरोमाइसिटीज में हो रहा है। तो इस तरीके से आपको जो है वन बाय वन इन सब के कैरेक्टर्स ध्यान देने होंगे। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम बात करेंगे 5 किंगडम सिस्टम की, किस तरह से डिवाइड किया गया, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. अब इन सब में प्रोकैरियोटिक हमारा बस ये है, बाकी सारे यूकैरियोटिक है। सेल वॉल बस यहाँ पर प्रेजेंट है, एक जगह बस एब्सेंट है एनिमल में, बाकी सब में अलग अलग चीजों से मिलकर बना हुआ है। ऑर्गन की कॉम्प्लेक्सिटी एक यूनिसेलुलर है दो ठो, बाकी सब मल्टीसेलुलर है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन अगर देखोगे तो ये हमारा केमोट्रॉपिक, हेटेरोट्रॉपिक, लेकिन हमारा प्लांट जो है वो ऑटोट्रॉपिक है, यानी कि ये हमारा क्या है, स्वपोषी है बच्चों। क्या है, स्वपोषी है। हेटेरोट्रॉपिक मतलब क्या होता है भैया, परपोषी होता है ना। तो इस तरीके से ये अपना पोषण जो है अलग अलग तरीके से ले सकते हैं। तो इनके बेसिस पे जो है चीजों को वर्गीकरण अलग अलग किया गया। ईस्ट की बात करोगे तो ये फर्मेंटेशन यानी कि किण्वन प्रक्रिया में यूज होता है। कहाँ यूज होता है भैया, किण्वन प्रक्रिया में यूज, किण्वन प्रक्रिया में यूज होता है, किण्वन प्रक्रिया में, ठीक है। उसके बाद पेनिसिलियम जो है एंटीबायोटिक के रूप में, पक्सिनिया जो है व्हीट रस्ट कॉज करता है, उस्तिलागो स्मट डिजीज, सिम्बायोंट के रूप में लाइकेन जो है ना, ये हमारा क्या है, एल्गी प्लस फंजाई है। क्या है, एल्गी प्लस फंजाई, इसका सिम्बायोटिक एसोसिएशन को लाइकेन कहते हैं। राइजोपस को हम लोग ब्रेड माउल्ड कहते हैं। अल्बुगो जो है वो पैरासाइटिक फंगस है जो सरसों में लगता है मुख्य रूप से, ठीक है। तो ये सब पॉइंट आपके एग्जाम में आ सकता है। न्यूरोस्पोरा जो है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज होता है। कहाँ यूज होता है, genetic engineering. Truffle and morels जो होते हैं वो इडिबल है, यानी कि खाद्य योग्य हैं, खाद्य योग्य हैं, ये सब जो खाने के लिए प्रयोग होते हैं। नेक्स्ट एगारिकस जो है ये मशरूम हो गया, तो ये भी हमारा इडिबल है। लेकिन बच्चों यहाँ पे एक और होता है एमेनिटा, ये हमारा क्या होता है तो पॉइजनस मशरूम होता है। जो हमारा एमेनिटा स्पीसीज के होंगे वो सारे क्या होंगे भैया, पॉइजनस मशरूम होंगे, ठीक है। तो इस चीज को आप बेसिकली ध्यान देने की कोशिश करना बच्चों, ठीक। तो ये सब चीजें हो गई। अब हम लोग बात करेंगे बच्चों बैक्टीरिया के बारे में। बैक्टीरिया की अगर बात करोगे तो बैक्टीरिया क्या होते हैं बच्चों, तो ये सब हमारे जो है कैसे हैं, जीवाणु इसको कहते हैं। क्या कहते हो भैया, जीवाणु कहते हो ना, तो जीवाणु कहते हो। अब ये कैसा है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसके पास सेल ऑर्गेनेल्स नहीं होते हैं, ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है। अब रॉड के आकार का होगा, जैसे देखो अगर इस तरह से रॉड के आकार का होगा तो उसको बेसिलस कहोगे, स्पाइरल शेप का होगा तो इसको हम लोग स्पिरेला कहेंगे, कोकस मतलब स्फेरिकल शेप का, गोल आकार का, और विब्रियो मतलब कॉमा के आकार का होगा तो विब्रियो, ठीक। अब इस सब के यहाँ पे एग्जाम्पल भी लगा हुआ है, एक एक इसको ध्यान दे देना। क्वेश्चन पूछेगा रॉड शेप बैक्टीरिया। अब देखो पेप्टिडोग्लाइकोन से अगर कोशिका भित्ति बना है, कोशिका भित्ति अगर पेप्टिडोग्लाइकोन से बना है तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, कोशिका तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। अगर लिपोपॉलीसैकेराइड से बना है तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। जिस चीज से कोशिका भित्ति बना है ना उसके बेसिस पे, जैसे स्टेन जब करते हो ग्राम स्टेनिंग जो हैंस क्रिश्चियन ग्राम ने दिया था, तो उसमें स्टेनिंग करोगे तो जो हमारे पेप्टिडोग्लाइकोन वाले रहेंगे वो अलग कलर देंगे तो पॉजिटिव होंगे, जो नहीं देंगे वो नेगेटिव होंगे। यहाँ पे लिपोपॉलीसैकेराइड प्रेजेंट होगा। अब ऑटोट्रॉपिक मतलब होता है स्वपोषी जीवाणु, ठीक है, क्या होता है, स्वपोषी जीवाणु, ठीक है। और दूसरा क्या होता है हमारा, परपोषी जीवाणु। ये क्या होता है, परपोषी जीवाणु, परपोषी जीवाणु। तो परपोषी जीवाणु और स्वपोषी जीवाणु को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। तो परपोषी में साइनोबैक्टीरिया, स्वपोषी में, परपोषी में जितने हमारे डिजीज वाले होते हैं सब। एरोबिक मतलब अक्सी अनक्सी, अनक्सी जीवाणु, अनक्सी जीवाणु, और दूसरा क्या होता है, अक्सी जीवाणु। तो अनक्सी मतलब जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में अपना क्रिया करे, जिसमें एक्टिनोमाइसिटीज, और जो अनक्सी में और अक्सी जीवाणु में जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, तो माइकोबैक्टीरियम। तो इस तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, सबके एग्जांपल्स क्वेश्चन पूछ सकता है। नेक्स्ट है दही को दूध में बदलने के लिए, जो दूध को दही में लैक्टोबैसिलस या लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया यूज होता है। फर्मेंटेशन के लिए आप स्ट्रेप्टोकोकस या बेसिलस यूज करते हो। डाइजेशन और इंप्रूविंग the body के रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता को बढ़ाने के लिए, रोग प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने के लिए, रोग प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने के लिए, क्षमता के लिए आप क्या यूज करते हो बच्चे, तो वहां पे यूज करते हो एक्टिनोबैक्टीरिया, ठीक है। इस तरीके से एंटीबायोटिक्स बनाने के लिए भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। ये सब कुछ एग्जांपल्स है। जैसे बाइनरी फिशन जो होती है, इस प्रक्रिया से जो है ये हमारा क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है। सिंगल बैक्टीरियम ऐसे रहता है, इसके अंदर विभाजन होकर ये क्या करता है, बहुत सारे बैक्टीरियम जो इस तरह से डिवाइड करती है ना। अब इसमें दो बनाता है तो बाइनरी फिशन कहोगे, बहुत सारा बनाता है तो उसको मल्टीपल फिशन कहते हैं ना। तो इस तरीके से आपको बेसिकली जो है चीजें समझनी पड़ेगी। उसके बाद बच्चे आगे बात करते हैं एक्टिनोमाइसिटीज। अब एक्टिनोमाइसिटीज क्या है, तो ये मुख्य रूप से जो है ना बच्चों डिकम्पोजिशन का काम करता है। क्या करता है, डिकम्पोजिशन का काम करता है, और help the human in agriculture and forest, यानी कि ये क्या करता है, डिकम्पोजिशन यानी कि सड़न का काम करता है। डिकम्पोजिशन यानी कि क्या होगा, डिकम्पोजिशन ऑफ डेड मटेरियल्स, ठीक है, यानी कि सड़न का कार्य करता है। डिकम्पोजिशन मतलब क्या होगा, सड़न।
सड़न का कार्य करेगा, सड़न का कार्य यानी कि सड़ाने का कार्य जो है वो हमारा एक्टिनोमाइसिटीज करता है। अब एक्टिनोमाइसिटीज जो है ना वो एक्टिनोबैक्टीरिया, एक बैक्टीरिया का ही समूह है, एक्टिनोबैक्टीरिया ऑर्डर से बिलोंग करता है। A member that is present in order of actinobacteria is called actinomycetes. और वर्ड एक्टिनोमाइसिटीज जो है ना वो ग्रीक वर्ड से आया है, जिसका मतलब एटकिस, जिसका मतलब होता है रे, और माइसिटीज का मतलब होता है फंगस, यानी कि रे जैसे फंगस, ठीक है। They have cell wall that covers the organism and cell wall is made up of किस चीज से, अमीनो एसिड से, अमीनो शुगर से बना रहता है। ऐसे तो फंगस के जो सेल वॉल होते हैं वो काइटिन से बने रहते हैं, एक्टिनोमाइसिटीज के जो सेल वॉल होते हैं वो अमीनो एसिड से बने रहते हैं। और वहां पर जो एक लेयर रहता है पेप्टिडोग्लाइकन का लेयर, जिसको किस चीज से बना रहता है, डाई पाइमेलिक एसिड से बना रहता है, डाई अमीनो पाइमेलिक एसिड से वो बना रहता है, एक लेयर रहता है, उसके ऊपर एक परत रहती है, ठीक है। अब इन्वायरमेंटल कंडीशन जैसे उपयुक्त रहेगा वो अपने आप को सर्वाइव कर लेगा, अनुपयुक्त रहेगा तो डॉर्मेंट स्टेज में चला जाएगा, सुसुप्त अवस्था में चला जाएगा, ठीक है। ये ब्रेक डाउन करता है ऑर्गेनिक मैटर को। कुल मिला के आपको क्या समझना है, ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोजिशन में हेल्प करता है। कहाँ यूज करता है, ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोजिशन में ये हेल्प करता है बाबू, ठीक है। यानी कि जितने भी हमारे जैविक पदार्थ होते हैं उन सबको सड़ाने का काम करता है। उसके बाद इन एग्रीकल्चर में ये प्रोसेस जो होता है इंपॉर्टेंट है, क्योंकि recycle the material used by the plant, जो पौधे हमारे जो मटेरियल यूज करते हैं उसको ये रिसाइकल करने का काम करता है, इसलिए हमारे इंपॉर्टेंट है, ठीक। वेरियस एंजाइम्स बनाते हैं और यही एंजाइम जो क्या करता है, हेल्प इन डिकम्पोजिशन, यानी कि सड़न में जो है यही सारे जो एंजाइम्स होते हैं बच्चों वो हेल्प करते हैं, यानी कि मददगार साबित होते हैं, ठीक। अब 75% ऑफ the antibiotics जो होते हैं ना वो हमारा एंटीबायोटिक्स एक्टिनोमाइसिटीज से ही बनता है, ठीक। अब प्रोटोजोआ जो होते हैं वो एक कोशिकीय है, यूकैरियोटिक है और हेटेरोट्रॉपिक मतलब परपोषी। अब देखो एक बार मैंने मतलब बता दिया है ना, हेटेरोट्रॉपिक का मतलब समझना हर जगह परपोषी होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं या फिर बैक्टीरिया पैरासाइटिक भी हो सकते हैं। टोटल 65,000 स्पीसीज है बैक्टीरिया का। सेल वॉल नहीं होता है, कोशिका भित्ति नहीं होता है, कोशिका भित्ति नहीं होता है, ठीक है, कोशिका भित्ति नहीं होता है, नहीं होता है। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देने की जरूरत है। उसके बाद बात करोगे there are many protozoa जिसके पास डिजीज कॉज करता है, जैसे ट्राइकोमोनस ट्राइकोमियासिस कॉज करता है, sleeping sickness trypanosoma, malarial parasite plasmodium. तो इस तरीके से अब life cycle of the host alternate host पे जाता है, ये सारी चीजें आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट अब बात करोगे ट्रोफोजोइट स्टेज जो होता है ना वो इन्फेक्शियस स्टेज है जो कि एनिमल और मल्टीप्लाई करता है। जैसे मलेरिया की बात करते हो तो वहां पर जो आप लोग जब डिटेल में पढ़ोगे डिजीज में तब आपको पूरी लाइफ साइकिल इसकी बताई जाएगी। रिप्रोड्यूस या सेक्सुअल मीन्स से ज्यादातर करता है, वो भी फिशन और बडिंग से, ठीक है। इन सम स्पीसीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन is present, जिसमें क्या होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंजुगेशन से होगा। कंजुगेशन में क्या होता है, एक पॉजिटिव स्ट्रेन होगा, एक नेगेटिव स्ट्रेन होगा, दोनों आपस में आके इस तरह से ट्यूब बनाएंगे और यहाँ पे ऑर्गेनिज्म का डेवलप होगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कंजुगेशन कहते हैं बच्चों, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे वायरस का। तो वायरस क्या है, नॉन सेलुलर है और ये हमारा क्या है, लिविंग बींग्स और नॉन लिविंग बींग्स के बीच में कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। ये टाइनी और स्मॉलर साइज का होता है जो 3 से 50 नैनोमीटर मतलब क्या होता है 10 to the power -9 metre में वेरी करता है। अब इसके पास क्या होता है, एक प्रोटेक्टिव प्रोटीन का कवरिंग होता है जिसको हम लोग कैप्सिड कहते हैं। इसकी जो इस तरह से जो कवरिंग रहती है ना, इस तरीके से अगर बनाओगे तो यहाँ पर जो कवरिंग रहती है इसको हम लोग कैप्सिड कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्सिड कहते हैं। और यहाँ पर क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल रहता है। क्या रहता है? जेनेटिक मटेरियल रहता है, ठीक। अब वो हमारा जेनेटिक मटेरियल क्या हो सकता है? डीएनए और आरएनए दोनों में से कोई एक हो सकता है। तो इस चीज को आपको बेसिकली ध्यान देना होगा। It can be seen as a genetic element and characterized by the evolution of virus, ठीक। अब they contain either DNA और RNA as a genetic material, वो डायग्राम से आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट अगर बात करोगे सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए, तो कहां कहां होता है? पिकार्नो वायरस और पार्वो वायरस हमारे क्या है? Single stranded DNA. अब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वाले एडिनो वायरस, हर्पेस वायरस, और एक चीज और आपको ध्यान देना होगा, कॉलीफ्लावर मोजाइक वायरस। ये एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कॉलीफ्लावर मोजाइक वायरस या फिर काउलिमो वायरस, इसको काउलिमो वायरस भी कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? काउलिमो वायरस भी कहते हैं, ठीक। उसका डीएनए जो है डबल स्ट्रैंड आरएनए में रियो वायरस और polio virus, hepatitis A, rabies जो है, ये सब हमारे क्या है? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है। तो कौन सा कैसा वायरस है ये पूछ देता है। कॉम्प्लेक्स वायरस में आपका एग्जांपल पॉक्स वायरस होगा। रेडियल सिमेट्री वाले वायरस हमारे बैक्टीरियोफेज। क्यूबिकल सिमेट्री जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा? रियो वायरस और पिकोरना वायरस। और स्फेरिकल या रॉड शेप के जो वायरस होंगे वो हमारा क्या हो जाएगा? पैरामिक्सो और ऑर्थो वायरस। किस आकार का वायरस है उस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से जो आप लोगों को यहाँ पर जो है Biochemistry, बायोटेक्नोलॉजी और आपका जो microbiology है, इन सबको समग्र में हमने आपको इस तरह से बताया। अब आपको ये सारे जो जैविक है, सूक्ष्म जीव है ना, ये सब आपके कार्बनिक पदार्थ को विघटन यानी कि डिकम्पोजिशन में बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं बच्चों। तो इस लेक्चर में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे, फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल the best, धन्यवाद।